ग्लास ऑफ वाटर में पेंसिल डालो तो पेंसिल बेंड दिखती है, शेविंग मिरर में बड़े दिखते हैं और रियर व्यू मिरर में छोटे। आंखें अगर खराब हो जाएं तो चश्मा हेल्प्स। ये सब कमाल है लाइट के फेनोमेनन का, reflection and refraction of light. Hello everyone, मुझे उम्मीद है कि आप सभी अच्छे हैं और आज मैं लेकर आई हूं class 10th science light reflection and refraction का One Shot वीडियो। हमेशा की तरह खत्म करेंगे इस पूरे लेसन को सिर्फ एक वीडियो में और इस एक वीडियो को देखने के बाद आपके कॉन्सेप्ट्स होंगे क्रिस्टल क्लियर। तो मैं हूं Roshni from LearnoHub, the free learning platform जहां पर आप पढ़ सकते हो फिजिक्स, केमिस्ट्री, मैथ्स, बायोलॉजी, सब कुछ absolutely for free at LearnoHub.com। So तैयार है सभी लोग? Let's get started. Light होता क्या है? लाइट बोले तो रोशनी, रोशनी बोले तो मैं। Well, light is a form of energy जिसकी वजह से हम अपने आसपास की चीज़ों को देख पाते हैं। ये तो हमें बचपन से ही पता है कि लाइट हमेशा सीधे पाथ में चलता है। So light travels along a straight path. इतना ही नहीं, लाइट कितनी स्पीड से चलता है वो भी हम मेजर कर सकते हैं। यस, ये तो हमें पता ही है कि speed of light is three into ten to the power eight metre per second. Light के चैप्टर को पढ़ते दौरान अक्सर ही हम बात करेंगे रे ऑफ लाइट की। रे ऑफ लाइट क्या होता है? अभी अभी बताया था कि लाइट हमेशा स्ट्रेट पाथ में चलती है और इसी स्ट्रेट पाथ को हम कहते हैं रे ऑफ लाइट। जब एक bunch of rays of light होती है तब उसके लिए हम यूज करते हैं बीम ऑफ लाइट। तो सबसे पहले जानेंगे हम reflection of light. Reflection of light इससे पहले भी हमने जूनियर क्लासेस में पढ़ रखा है तो थोड़ा बहुत बेसिक आइडिया है, लेकिन फिर भी हमें कॉन्सेप्ट को क्रिस्टल क्लियर करने के लिए बेस को बनाना पड़ेगा मजबूत। तो अगर आपको नहीं भी पता है तो भी यहाँ पर सब कुछ क्लियर हो जाएगा। Reflection of light यूं समझो, अगर मेरे हाथ में एक बॉल हो और अगर मैं जोर से दीवार पर मारूं तो क्या होता है, वो बॉल बाउंस बैक करता है, राइट right, करता है। कुछ उसी तरह से जब लाइट किसी भी दो मीडियम के बीच के बाउंड्री पर गिरता है तो वो बाउंस बैक करता है और उसी बाउंसिंग बैक को हम कहते हैं रिफ्लेक्शन। एग्जाम्पल के तौर पर मान लो, अब ये जो मैंने बोला बाउंड्री, बाउंड्री बोले तो दो मीडियम की बाउंड्री, एक तरफ एयर है एक तरफ वाटर है, तो दोनों के बीच का जो बाउंड्री है, रियल लाइफ में सोचो किस कैसी बाउंड्री की बात कर रही हूं मैं। Let us suppose कि आपके पास एक ग्लास में पानी है, तो जो पानी है और पानी के ऊपर क्या है, let's say पूरे ग्लास में पानी भरा हुआ नहीं है, हाफ फिल्ड है ग्लास, तो पानी वाला लेयर जहां खत्म हो रहा है वहां से क्या है, हवा है। तो वो जो इंटरफेस हो गया, वो जो बाउंड्री हो गया, that is the boundary between two different media, एक तरफ वाटर एक तरफ एयर। सिमिलरली अगर इसी ग्लास की मैं बात करूं, ग्लास के बाहर क्या है, एयर, तो ये जो ग्लास और एयर का जो बाउंड्री है, that is the interface we are talking about.
तो जब कभी लाइट एक तरह के किसी भी इंटरफेस पे गिरती है और वो बाउंस बैक होती है, that is called reflection of light. Reflection of light की ही वजह से जब हम मिरर के सामने सजने के लिए खड़े होते हैं, हम खुद को देख पाते हैं। क्यों? क्योंकि लाइट का रिफ्लेक्शन हो रहा होता है। कैसे होता है, क्यों होता है, ये सारी चीज़ें जानेंगे धीरे धीरे। Reflection of light, ये जो फिनोमिनन है, इसके दो बड़े ही बहुत ही ज़्यादा सुपर डुपर इंपॉर्टेंट दो लॉज होते हैं जिन्हें कहा जाता है laws of reflection. I am sure इसके बारे में भी आपने जूनियर क्लासेस में पढ़ा है, लेकिन एक रिकैप तो यहाँ जरूरी है, ठीक है। तो पहला लॉ जो है वो ये कहता है कि जो इंसिडेंट रे, रिफ्लेक्टेड रे और नॉर्मल है, ये सारे एक ही प्लेन में लाई करते हैं। जिन बच्चों को समझ में नहीं आ रहा है इंसिडेंट रे क्या होता है, जो रे लाइट की जो रे इंटरफेस पे गिरती है वो है इंसिडेंट रे। गिरने के बाद बाउंस बैक करके जो रे निकलती है वो है रिफ्लेक्टेड रे। और नॉर्मल क्या है? नॉर्मल एक परपेंडिकुलर है जिसको हमने उस प्लेन से बना रखा है, ठीक है। नॉर्मल क्यों बनाया है? अरे ताकि फिजिक्स पढ़ने में आसानी हो, राइट। सो जोक्स अपार्ट, अब बहुत सारी चीज़ें हम इसलिए एज्यूम करते हैं so that it makes our research, it makes our studies easier. तो नॉर्मल जो है वो हमारा इस प्लेन से परपेंडिकुलर बना हुआ है, ओके, ठीक है। तो पहला रूल तो क्लियर हो गया। जो दूसरा लॉ है वो ये कहता है कि angle of incidence is equal to the angle of reflection. Angle of incidence क्या है? मतलब जो इंसिडेंट रे है वो नॉर्मल के साथ जो एंगल बना रहा है, that is angle of incidence. उसी तरीके से जो रिफ्लेक्टेड रे है, जो बाउंस बैक करके रे जा रहा है, वो नॉर्मल के साथ जो एंगल बना रहा है वो है एंगल ऑफ रिफ्लेक्शन। और ये दोनों एंगल हमेशा बराबर होते हैं। मतलब जितना स्लैंट रे फॉल करेगा सरफेस पे, उतना ही इक्वल स्लैंट वाला रे जो है वो वापस जाएगा, ठीक है। क्लियर हो गया ये लॉज ऑफ रिफ्लेक्शन। तो बच्चों आपके घर के ड्रेसिंग टेबल में जो मिरर लगा होता है, जिसके सामने जब आप खड़े होते हो तो आप अपने आप को बिल्कुल उसी साइज के दिखते हो जितने आप हो, ना तो आप उससे बड़े दिखते हो ना तो आप उससे बहुत छोटे दिखते हो, राइट। तो ये जो मिरर्स होते हैं ये प्लेन मिरर्स होते हैं। लेकिन यहाँ पर हम पढ़ेंगे कुछ इंटरेस्टिंग, कुछ मजेदार। हम पढ़ेंगे Spherical Mirrors के बारे में, ठीक है। तो Spherical Mirrors क्या होता है, नाम पे फोकस करना है, हमेशा स्फीयर से आया है Spherical Mirror. ऐसा मानो, एज्यूम करो कि एक बड़ा सा स्फीयर है, ठीक है, जैसे फुटबॉल होता है ना, ऐसे बहुत बड़ा सा फुटबॉल है और वो पूरा मिरर का बना हुआ है, मतलब स्फेरिकल शेप का एक मिरर है, एज्यूम, ठीक है। अब उस स्फीयर में से अगर एक टुकड़ा काट के लाओगे, ठीक है, तो वो टुकड़ा कैसा होगा, वो एक Spherical Mirror होगा। मतलब जो Spherical Mirror होता है ना, जैसे जो प्लेन मिरर होता है, जैसे वो ऐसा होता है, उसका जो सरफेस होता है ना वो बिल्कुल प्लेन होता है। लेकिन जो Spherical Mirror होता है उसका सरफेस या तो ऐसा होता है कर्व्ड होता है, या फिर ऐसा होता है, ऐसे कर्व्ड होता है, राइट। मतलब इसका या तो बल्जिंग आउटवर्ड होता है, नहीं तो बल्जिंग इनवर्ड होता है। अगर बात करें कितने तरह के Spherical Mirrors होते हैं, तो दो टाइप के Spherical Mirrors होते हैं। एक होता है Concave Mirror, दूसरा होता है Convex Mirror. अब यहाँ पे बहुत सारे बच्चे कंफ्यूज हो जाते हैं, कौन सा वाला मिरर कॉनकेव, कौन सा वाला मिरर कॉन्वेक्स, है ना। तो मैं बताती हूँ एक मस्त वाला मेमोरी टिप। केव मतलब क्या होता है? केव, गुफा, राइट, मतलब जो ऐसे अंदर घुसा हुआ सा हो, that is गुफा, that is केव। तो कॉनकेव मतलब उसका जो सिल्वर्ड सरफेस होगा, राइट, वो कैसा होगा? ऐसा घुसा हुआ होगा, बल्जिंग इनवर्ड्स होगा, ठीक है। तो कॉन्वेक्स कैसा होगा? इसका उल्टा ऑब्वियसली। तो कॉन्वेक्स कैसा होगा? कॉन्वेक्स ऐसा होगा, यहाँ पे अगर आप खड़े हो तो जो सिल्वर्ड सरफेस है वो ऐसा होगा, बल्जिंग आउटवर्ड्स होगा, ठीक है। सबसे मस्त तरीका है कॉनकेव और कॉन्वेक्स समझने के लिए, एक स्टील का चम्मच उठा लो हाथ में, मैंने तो उठा लिया, ठीक है। अब इससे समझेंगे, देखो कितना मस्त समझ में आएगा। अब देखो इस चम्मच में ना एक सरफेस है कैसा, केव के जैसा, अंदर घुसा हुआ, तो यानी कि ये वाला जो सरफेस है ये किस तरह के मिरर के जैसा काम करता है, Concave Mirror. इनफैक्ट अगर मैं इस Concave Mirror में अपने आप को देखूं तो अरे मैं तो उल्टी दिख रही हूं, तो मतलब मेरा इमेज इन्वर्टेड बन रहा है, राइट। क्या ये मेरा इमेज मेरे साइज का बन रहा है? बिल्कुल नहीं बन रहा है, छोटा बन रहा है, ठीक है। अब अगर मान लो मैं इधर घुमा दूं पीछे की तरफ, पीछे की तरफ क्या हो रहा है, सरफेस बल्जिंग आउटवर्ड्स, ये क्या है, Convex Mirror. अब इसमें अगर मैं अपने आप को देखूं, हाँ इसमें तो मैं सीधी दिख रही हूँ, यानी यहाँ पर मुझे इरेक्ट इमेज मिल रहा है। इससे क्या पता चला, मतलब कॉनकेव ऑब्जेक्ट तो वही है, ऑब्जेक्ट तो मैं ही हूँ और मिरर का डिस्टेंस भी वही है, लेकिन अगर Concave Mirror हो तो इमेज अलग तरह का बनता है, अगर Convex Mirror हो तो इमेज अलग तरह का बनता है। यार वही तो पढ़ेंगे इस लेसन में कि कैसे ये अलग अलग इमेजेस बनते हैं अलग अलग Spherical Mirrors में। तो बच्चों अब Spherical Mirror की ये पूरी कहानी समझने के लिए सबसे पहले हमें Spherical Mirror के एक एक पार्ट को समझना होगा, है ना, तभी तो आगे बढ़ पाएंगे, ठीक है। तो चलो एक एक Terminologies को पहले क्लियर करते हैं। तो सबसे पहला है पोल, जिसे हम पी से डिनोट करते हैं, ठीक है। पोल क्या होता है? ये जो मेरा Spherical Mirror का जो रिफ्लेक्टिंग सरफेस है, ठीक है, इसका जो सेंटर होता है उसे हम कहते हैं पोल। दूसरा है सेंटर ऑफ कर्वेचर, जिसे हम कैपिटल सी से डिनोट करते हैं। ये क्या होता है? अभी अभी मैंने क्या बोला था कि एक बड़े से स्फीयर में अगर आप एक छोटा सा पार्ट काट लो तो कैसा एक पार्ट मिलेगा, इस तरह का बल्जिंग एक पार्ट मिलेगा, राइट। तो बेसिकली जो भी Spherical Mirror एग्जिस्ट करते हैं वो सभी क्या होते हैं, किसी एक बड़े स्फीयर का पार्ट होते हैं, किसी एक बड़े स्फीयर का टुकड़ा होते हैं। तो सेंटर ऑफ कर्वेचर बोलने का मतलब है कि एज्यूम करो वो जो Spherical Mirror है ना, उसका अगर आप बड़ा सा स्फीयर बनाओ तो वो स्फीयर का जो सेंटर होगा, ठीक है, that centre is called the centre of curvature. ठीक है, मतलब अगर ये मेरा एक Spherical Mirror है, ठीक है, तो इसका जो सेंटर होगा ना वो कहीं यहाँ पे होगा, तभी तो एक ऐसा सा स्फीयर बनेगा, और ये उस स्फीयर का ही एक छोटा सा पार्ट है। बात समझ रहे हो? तो ये जो सेंटर हुआ उसे हम कहते हैं सेंटर ऑफ कर्वेचर। उसी तरह तीसरा टर्म आ जाता है लाइन पे, रेडियस ऑफ कर्वेचर। अब भैया सेंटर पता चल गया तो रेडियस तो आप समझ ही रहे हो, मतलब सेंटर से लेकर के रिफ्लेक्टिंग सरफेस तक का जो डिस्टेंस है, मतलब ये जो पूरा स्फीयर है, ये स्फीयर का जो रेडियस है, that is basically the radius of curvature. Finally principal axis. Principal axis क्या होता है? नाम से पता चल रहा है, कोई तो एक्सिस है, कोई तो लाइन है, जो लाइन पोल को और सेंटर ऑफ कर्वेचर को ज्वाइन करती हुई जाती है, that is called the principal axis. अगला टर्म होता है प्रिंसिपल फोकस। ठीक है, जिसे कई बार हम आमतौर पे फोकस भी कहते हैं। प्रिंसिपल फोकस होता क्या है? ये एक पॉइंट होता है जो प्रिंसिपल एक्सिस पे लाई करता है। बहुत ध्यान से सुनना because this is very critical. Principal focus एक ऐसा पॉइंट होता है जो प्रिंसिपल एक्सिस पे लाई करता है, जहां पर रेज रिफ्लेक्ट होने के बाद मीट करते हैं या फिर मीट करते हुए दिखते हैं। एक्चुअली मीट नहीं भी करते हैं कई बार, बट ऐसा लगता है जैसे वहां पे मीट कर रहे हो। ठीक है, मतलब क्या हुआ इसका? मतलब कुछ यूं हुआ कि let us suppose मैं पहले Concave Mirror की बात कर रही हूँ। ठीक है, Concave Mirror में देखो, अगर मान लो बहुत सारे पैरेलल रेज अगर इंसिडेंट हो रहे हैं, इस मिरर पे गिर रहे हैं, Reflection के बाद ये जो रेज है ना, ये एक पॉइंट पे कन्वर्ज करते हुए दिखते हैं, एक पॉइंट पे मीट करते हुए दिखते हैं, और इस पॉइंट को हम क्या कहते हैं? प्रिंसिपल फोकस। ठीक है, और चूंकि Concave Mirror में ऐसा होता है तो इसीलिए Concave Mirror को कैसा मिरर कहा जाता है? कन्वर्जिंग मिरर। क्योंकि ये मिरर क्या करता है, इस मिरर में एक ऐसी स्पेशलिटी है कि जब भी इसके ऊपर रेज आते हैं ये उन सबको मिला देता है एक पॉइंट पे Reflection के बाद, ये उनको कन्वर्ज करा देता है, इसीलिए कहा जाता है कन्वर्जिंग मिरर। ठीक है, दूसरी तरफ अगर बात करें Convex Mirror की, ठीक है, Convex Mirror में कहानी कुछ पलट जाती है। यहाँ पे क्या होता है, अगर पैरेलल रेज फॉल करते हैं मिरर पे, Reflection के बाद वो डाइवर्ज कर जाते हैं, वो स्कैटर हो जाते हैं, एक दूसरे से दूर चले जाते हैं। ठीक है, तो आप बोलोगे तो फिर इस केस में तो कोई पॉइंट पे ये मिले ही नहीं, तो प्रिंसिपल फोकस इस मिरर का क्या होगा? होगा, बिल्कुल होगा। मैंने क्या बोला था कि कई कई मिरर के केस में ये एक्चुअली मीट करते हैं, कई मिरर के केस में they appear to meet, actually meet नहीं करते हैं, बट ऐसा लगता है कि अगर मिले होते तो यहाँ मिलते, राइट। तो यहाँ पे देखो ये डाइवर्ज हो रहे हैं, राइट, सारे ऐसे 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 स्प्रेड हो रहे हैं, बट अगर इनको पीछे बैक ट्रेस करो, they appear to come from a particular point, तो उस पॉइंट को हम कहते हैं प्रिंसिपल फोकस।
क्लियर है? तो Convex Mirror को हम किस तरह का मिरर कहते हैं? डाइवर्जिंग मिरर ऑफ कोर्स, क्योंकि ये रिफ्लेक्टेड रेज को डाइवर्ज कर देते हैं। प्रिंसिपल फोकस डिस्कस किया है तो फोकल लेंथ डिस्कस करना पड़ेगा, very important again. Principal focus का पोल से जो डिस्टेंस है उसे कहा जाता है फोकल लेंथ, इसे हम डिनोट करते हैं स्मॉल एफ से। और फोकल लेंथ का रेडियस ऑफ कर्वेचर के साथ एक बहुत ही इंटरेस्टिंग रिलेशनशिप होता है। क्या रिलेशनशिप होता है कि twice the focal length is equal to radius of curvature. Radius of curvature तो समझ में आ गया था ना, जिस स्फीयर का पार्ट है ये मिरर, उस स्फीयर का रेडियस, तो वो रेडियस को आधा कर दो, वही होता है प्रिंसिपल फोकस। तो बच्चों हमारा मेन एजेंडा इस लेसन में सिर्फ इतना ही नहीं है कि भाई Spherical Mirrors क्या होते हैं, मेन एजेंडा है Spherical Mirrors में इमेज फॉर्मेशन कैसे होता है, किस तरीके से छोटे बड़े डिफरेंट टाइप की इमेजेस बनते हैं Spherical Mirrors में। ठीक है, तो देखो मेन फंडा इमेज फॉर्मेशन का क्या होता है, बेसिकली जो भी ऑब्जेक्ट होता है, ठीक है, उन ऑब्जेक्ट से निकल के कुछ रेज मिरर में फॉल करते हैं, उसके बाद जो रिफ्लेक्टेड रेज आते हैं वो रिफ्लेक्टेड रेज जिस पॉइंट पे मीट करते हैं वहीं पे बनता है इमेज। ठीक है, तो यहाँ पर दो इंपॉर्टेंट चीज़ों की बात करेंगे, एक ऑब्जेक्ट और एक उस ऑब्जेक्ट का इमेज। ठीक है, ओके। अब कई बार क्या होता है कि वो जो रिफ्लेक्टेड रेज है वो किसी पॉइंट पे मीट नहीं करते हैं, but they appear to meet at a point, तो वहां पर हम कहते हैं कि इमेज फॉर्म होता है। ठीक है, अब यहाँ पे दो सिचुएशन देखी हमने, एक सिचुएशन ये जहाँ पे रिफ्लेक्टेड रेज एक्चुअली मीट करते हैं, तो वहाँ पे चूंकि मीटिंग एक्चुअल हो रही है तो इसीलिए किस तरह का इमेज बनता है, रियल इमेज। मतलब it is like, मान लो अभी अगर मैं एक्चुअली मैं आपके सामने खड़े होकर आपको पढ़ाऊँ, राइट, let's say आपके क्लासरूम में मैं खड़े होकर पढ़ाऊँ, तो उस केस में क्या है, वो वो रियल है, राइट, क्योंकि मैं वहीं हूँ, आप वहीं हो, so that is real image. Virtual image क्या हो गया, वो रेज एक्चुअली वहां मीट नहीं कर रहे हैं but they appear to meet at that point. अभी जैसे मैं आपको पढ़ा रही हूँ, कैसे पढ़ा रही हूँ, वर्चुअली पढ़ा रही हूँ, एक्सपीरियंस तो रियल जैसा ही है बट पढ़ा वर्चुअली रही हूँ। आप अपने घर पे बैठे हो सकता है आप दिल्ली में बैठे हो, आप कोलकाता में बैठे हो, आप कहीं भी बैठे हो, राइट, और मैं कहाँ हूँ, मैं बैंगलोर में हूँ, राइट, बट स्टिल एक्सपीरियंस वैसा ही आ रहा है, so it is appearing as if मैं आपके सामने खड़े होकर पढ़ा रही हूँ, बट एक्चुअली मैं आपके सामने खड़ी नहीं हूँ, right, so this is virtual. ठीक उसी तरीके से ये जो रेज हैं ये एक्चुअल मीट नहीं कर रहे but they appear to meet at a point, तो वहां पे हमें मिलता है वर्चुअल इमेज। ठीक है, तो अभी हम देखेंगे Concave Mirror Convex Mirror दोनों के लिए हम इमेज फॉर्मेशन सीखेंगे रे डायग्राम्स के साथ, और हम देखेंगे कुछ कुछ सिचुएशन में रियल इमेजेस बनते हैं, कुछ कुछ सिचुएशंस में वर्चुअल इमेजेस बनते हैं। तो बच्चों Spherical Mirrors में इमेज फॉर्मेशन के कुछ Rules होते हैं, तो हम बेसिकली चार Rules के बारे में बात करेंगे, और मेरी बात ध्यान से सुनो, अगर ये चार Rules आपको अच्छे से समझ में आ गया तो रे डायग्राम्स जो है ना आपसे चुटकियों में बनेगा, ट्रस्ट मी। ठीक है, तो शुरू करते हैं रूल नंबर वन।
अगर कभी भी किसी भी सिचुएशन में अगर एक ऐसा रे ऑफ लाइट है जो प्रिंसिपल एक्सिस के पैरेलल होते हुए इंसिडेंट हो रहा है Spherical Mirror पे, तो ऐसा रे ऑफ लाइट Reflection के बाद हमेशा प्रिंसिपल फोकस से पास करेगा। ठीक है, मतलब कोई भी रे ऑफ लाइट जो पैरेलल जा रहा है प्रिंसिपल एक्सिस के, फॉल कर रहा है मिरर पे, Reflection के बाद it will pass through F, that is the principal focus. और ये जो Rules हैं ये दोनों टाइप के मिरर के लिए ट्रू है, चाहे Concave Mirror हो या Convex Mirror हो। अब जो रूल नंबर टू है ये रूल नंबर वन का ही समझ लो उल्टा है। उल्टा in the sense, rule number one कहता था कि अगर रे पैरेलल आके इंसिडेंट हो रही है तो Reflection के बाद ये फोकस से पास होगी। ठीक है, रूल नंबर टू कहता है कि अगर कोई ऐसा रे है जो फोकस से पास होते हुए इंसिडेंट हो रही है तो Reflection के बाद वो प्रिंसिपल एक्सिस के पैरेलल जाएगी। तो देखो बिल्कुल उल्टी कहानी हो गई, पहले यूँ यूँ था और अब यूँ यूँ हो गया, राइट। तो मतलब कोई भी रे जो इंसिडेंट हो रही है passing through the principal focus, वो Reflection के बाद will go parallel to the principal axis. Again all the rules holds true for both concave and convex mirror. Rule number three ये कहती है कि अगर कोई ray of light centre of curvature से पास होते हुए मिरर पे इंसिडेंट होती है तो Reflection के बाद it retraces the same path, मतलब ये उसी रास्ते से वापस चली जाती है। मतलब ये वैसी बात हो गई कि भाई जिस रास्ते से आए एग्जैक्टली उसी रास्ते से वापस घर गए। रूल नंबर फोर ये कहता है कि अगर कोई ray of light obliquely fall करता है towards the pole of the mirror, मतलब ऑब्लिकली मतलब स्लैंट वाइज, अगर ऐसे स्लैंट में वो पोल की तरफ जा रहा है तो Reflection के बाद भी वो ऑब्लिकली ही रिफ्लेक्ट होके आएगा। तो चलो बच्चों अब सीखते हैं image formation in Concave Mirror ray diagram के हेल्प से। तो ट्रस्ट में रे डायग्राम को मैं आपके लिए बना दूँगी सुपर इजी सुपर सिंपल, ठीक है, सिर्फ आप मेरे टेक्निक को फॉलो करते रहो, ठीक है। तो अभी फिलहाल हमारे पास है एक Concave Mirror और एक एक करके हम एक एक केस देखेंगे। तो हमारा जो पहला केस है उस केस में the object is at infinity, object बहुत दूर है। तो जब ऑब्जेक्ट बहुत दूर रहता है तो हम एज्यूम करते हैं कि उस ऑब्जेक्ट से जो रेज इंसिडेंट हो रही हैं मिरर पे वो पैरेलल रेज आती हैं, ठीक है। तो यहाँ पे let us assume, हमने ऐसे एज्यूम किया कि ये जो पैरेलल रेज है ना ये उस ऑब्जेक्ट से आके मिरर पे फॉल कर रही है। पैरेलल क्यों एज्यूम किया? क्योंकि वो ऑब्जेक्ट इन्फिनिटी पे है, वो बहुत दूर है, ठीक है, ओके। ये एरोज बहुत इंपॉर्टेंट है क्योंकि ये एरो बताता है कि कौन सा रे मिरर पे फॉल कर रहा है और कौन सा रे मिरर से रिफ्लेक्ट होके आ रहा है, ठीक है। तो इसलिए एरो देना बिल्कुल ना भूलें, ओके। अब चलो अब हम जो इमेज फॉर्मेशन के Rules थे उनको थोड़ा सा रिकैप कर लेते हैं। जब कभी कोई ऐसा रे हो जो प्रिंसिपल एक्सिस के पैरेलल हो, मिरर पे फॉल करता है, वो Reflection के बाद किस पॉइंट से पास होता है? वो Reflection के बाद पास होता है फोकस से।
तो यानी कि वो रिफ्लेक्शन के बाद इस पॉइंट से पास होगा। So this is your reflected ray, ठीक है। ठीक उसी तरीके से ये वाला जो इंसिडेंट रे था ये किसके थ्रू पास होगा? ये भी पास होगा फोकस के थ्रू। अब देखो ये एरोज मैं दे रही हूँ क्योंकि ये रिफ्लेक्ट होके निकल रहा है, ये भी रिफ्लेक्ट होके जा रहा है, राइट। तो मैंने बेसिक फंडा क्या बताया था इमेज फॉर्मेशन का, जो रिफ्लेक्टेड रेज होती हैं वो जिस पॉइंट पर मीट करती हैं उस पॉइंट पर बनता है हमारा इमेज, ठीक है। तो यहाँ पर ये जो रिफ्लेक्टेड रेज दोनों हैं, ये दोनों रिफ्लेक्टेड रेज कौन से पॉइंट पर मीट कर रही हैं? ये मीट कर रही हैं फोकस पर, प्रिंसिपल फोकस पर। तो यानी कि मेरा जो इमेज यहाँ पे बनेगा वो कहाँ बनेगा? वो प्रिंसिपल फोकस पे बनेगा। तो हम कह सकते हैं जब ऑब्जेक्ट इन्फिनिटी पे है तो इमेज कहाँ पे होगा? Image is at F, that is principal focus. तो चलो भाई अब देख लेते हैं हम case number two. Case number two में हम कह रहे हैं जो ऑब्जेक्ट है that is beyond centre of curvature, मतलब इन्फिनिटी, इन्फिनिटी जितना इतना दूर तो नहीं है बट सेंटर ऑफ कर्वेचर के पीछे ही है वो, ठीक है। मतलब अगर ये मेरा मिरर है, ये सेंटर ऑफ कर्वेचर है, तो सेंटर कर, ऑफ कर्वेचर के भी बाद कहीं पे है। तो let us से कि ये मेरा ऑब्जेक्ट है, ठीक है। जनरली हम रे डायग्राम में ऑब्जेक्ट को इस तरीके से एक एरो से डिनोट करते हैं, ठीक है। ये मेरा ऑब्जेक्ट है, ओके, बहुत बढ़िया है। अब ये ऑब्जेक्ट से let us से कि एक रे प्रिंसिपल एक्सिस के पैरेलल फॉल किया मिरर पे, हम्म, रूल के हिसाब से रिफ्लेक्शन के बाद ये कहाँ से पास करेगा? ये फोकस से पास करेगा। तो मैं चूंकि फ्री हैंड डायग्राम बना रही हूँ तो शायद कई कई बार मेरे लाइन स्ट्रेट ना हो, but please manage with that, ठीक है। फोकस रखेंगे हम अपना कॉन्सेप्ट पे, ओके। तो ये एक रे बनाया, तो चलो अब एक और रे ले लेते हैं। तो let us suppose दूसरा रे हमने ऐसा लिया कि वो जो रे है ना वो फोकस से पास हो रहा है, ठीक है। ये मेरा इंसिडेंट रे है। तो रूल के हिसाब से जो फोकस से पास होते हुए इंसिडेंट होगा वो रिफ्लेक्शन के बाद क्या होगा? वो रिफ्लेक्शन के बाद will go parallel to the principal axis, ठीक है। तो अब देखो ये जो दोनों रिफ्लेक्टेड रे हैं, एक रिफ्लेक्टेड रे ये ग्रीन वाला है, दूसरा रिफ्लेक्टेड रे ये रेड वाला है, और ये दोनों कहाँ पे मीट कर रहे हैं? समवेयर here, ठीक है। तो इसका मतलब जो मेरा इमेज है वो यहाँ पे बनेगा, ठीक है। In fact this is our image, ठीक है। तो इमेज कहाँ पे बना इस केस में? देखो यहाँ पर जो पोजीशंस है ना वो एग्जैक्ट पोजीशंस नहीं है क्योंकि मैं फ्री हैंड में ये डायग्राम्स बना रही हूँ, ठीक है। तो यानी कि यहाँ पे हम कह सकते हैं जब मेरा ऑब्जेक्ट सेंटर ऑफ कर्वेचर के बियॉन्ड है तो उस समय मेरा इमेज कहाँ पे बनेगा? Between Focus and centre of curvature, F और सी के बीच में बनेगा। किस तरह का इमेज बनेगा? देखो इन्वर्टेड इमेज बन रहा है, राइट। ऑब्जेक्ट ऐसा था, इसका उल्टा बन रहा है इमेज, राइट। तो यानी कि इमेज मेरा कैसा है? इन्वर्टेड है। और किस तरह का इमेज है? यहाँ पे जो रिफ्लेक्टेड रेज हैं वो एक्चुअली इस पॉइंट पर मीट कर रही हैं, यानी कि ये किस तरह का इमेज है? ये रियल इमेज है। तो यानी कि हमें रियल इन्वर्टेड इमेज मिल रहा है। कहाँ पे मिल रहा है? Between focus and centre of curvature. तो चलो भाई अब चलते हैं केस नंबर थ्री, जहाँ पे हम कह रहे हैं कि object is at the centre of curvature. Object जो है वो एग्जैक्टली सेंटर ऑफ कर्वेचर पे ही लोकेटेड है, ठीक है। तो ये मेरा सेंटर ऑफ कर्वेचर है, let us suppose कि ये मेरा ऑब्जेक्ट है, ठीक है। तो चलो यहाँ से रेज बनाते हैं। तो let us से इस ऑब्जेक्ट से एक रे निकला which is going parallel to principal axis. तो रूल के हिसाब से after reflection will pass through the principal focus, ठीक है। एक रे और बनाएंगे ताकि हम देख सके कि दोनों रिफ्लेक्टेड रेज किस पॉइंट पर मीट कर रहे हैं। तो let us suppose हमने एक और रे एज्यूम किया जो फोकल से पास करता हुआ इस पे इंसिडेंट हुआ। तो रूल के मुताबिक ये रिफ्लेक्शन के बाद क्या होगा? This will go parallel to the principal axis, ठीक है। तो ये रिफ्लेक्टेड रे होगा। अब देखो दोनों रिफ्लेक्टेड रेज किसी पॉइंट पर मीट कर रहे हैं, बिल्कुल मीट कर रहे हैं इस पॉइंट पर, ठीक है। तो यानी कि हमारा जो इमेज होगा वो ऐसा बनेगा, right. So this is our image और ये था हमारा ऑब्जेक्ट, ठीक है। अब रे डायग्राम को देख के आप खुद ही बताओ कि किस तरह का इमेज बना। तो जब हमारा ऑब्जेक्ट सेंटर ऑफ कर्वेचर पे है तो मेरा इमेज कहाँ पे बना? इमेज भी हमारा सेंटर ऑफ कर्वेचर पे ही बना। किस तरह का इमेज बना? इन्वर्टेड इमेज बना, बिल्कुल। और किस तरह का इमेज बना? ये रिफ्लेक्टेड रेज एक्चुअली मीट कर रही है इस पॉइंट पर, तो यानी कि यहाँ पर रियल इमेज बना, यहाँ पर इन्वर्टेड इमेज बना। एक और चीज, अगर हम साइज की बात करें तो यहाँ पर जो ऑब्जेक्ट का साइज है इमेज का भी वही साइज है, बस इन्वर्टेड है बट साइज is same. तो इसीलिए इमेज का जो साइज है that is same size as object है, राइट। तो अगर ढंग से आपको रे डायग्राम बनाना आ जाता है ना, तो वो जो बुक में जो बड़ी सी टेबल दी हुई होती है ना, तो वो टेबल आपको कभी भी रटने की ज़रूरत नहीं पड़ती है, ठीक है। तो चलो बच्चों अब देखते हैं केस नंबर फोर, जहां पे हम कह रहे हैं कि object is between the centre of curvature and the focus, मतलब सी और एफ के बीच में हमारा ऑब्जेक्ट है। तो let's say ये एफ, ये एफ है, ये सी है, इनके बीच में कहीं पर हमारा ऑब्जेक्ट है। Let's say this is the object, ये हमारा ऑब्जेक्ट है, ठीक है, तो यहाँ से रेज बनाते हैं। तो एक रे हमने भेज दिया parallel to principal axis, incident ray. Reflection के बाद this will pass through the principal focus, इस तरीके से। ठीक है, एक और रे की ज़रूरत है, तो let us suppose कि दूसरे रे को हमने भेज दिया प्रिंसिपल फोकस के थ्रू। ठीक है, ये इंसिडेंट रे है, Reflection के बाद क्या होगा, it will go parallel to the principal axis. ठीक है, क्या ये दोनों रेज कहीं पर मीट कर रही है? बिल्कुल मीट कर रही है, देखो इस पॉइंट पर, राइट। तो अगर इस एक्सिस को थोड़ा सा और एक्सटेंड कर दूं तो देखो इस पॉइंट पे मीट कर रही है, यानी कि जो मेरा इमेज बनेगा वो कुछ इस तरीके से बनेगा। So this is my image. ठीक है, अब इस रे डायग्राम को देख के बताओ कि किस तरह का इमेज बना, कहाँ पे इमेज बना। ठीक है, तो सबसे पहले इमेज की पोजीशन की बात करेंगे। कहाँ पे बना है इमेज? इमेज बना है बियॉन्ड सी। इमेज के नेचर की बात करेंगे, इन्वर्टेड इमेज है, साफ साफ दिख रहा है, बिल्कुल दिख रहा है। किस टाइप का इमेज है? रियल इमेज है, साफ साफ दिख रहा है क्योंकि रिफ्लेक्टेड रेज एक्चुअली मीट कर रही है इस पॉइंट पर, तो रियल इमेज है। इसके अलावा इमेज की साइज की अगर बात करें तो देखो ऑब्जेक्ट जितना बड़ा था उससे ज्यादा बड़ा इमेज बना है, तो यानी कि यहाँ पर एनलार्ज्ड इमेज भी है। ठीक है, तो ये सारी बातें हमें कैसे पता चली? इस रे डायग्राम से। तो बच्चों अब हम देखेंगे केस नंबर फाइव, जहां पर हम कह रहे हैं कि हमारा ऑब्जेक्ट कहाँ पे है, हमारा ऑब्जेक्ट एट फोकस है, पॉइंट एफ पर ही हमारा ऑब्जेक्ट है, यानी कि इस पॉइंट पर एग्जैक्टली हमारा ऑब्जेक्ट है। ठीक है, तो यहाँ पे भी सेम चीज़ें करेंगे। Let us से कि एक रे जो प्रिंसिपल एक्सिस के पैरेलल है वो इंसिडेंट हो रहा है, तो Reflection के बाद it will pass through the principal focus. ठीक है, इस तरीके से पास होगा। अब हमें एक और रे की ज़रूरत है, तो अब देखो यहाँ पे चूंकि ऑब्जेक्ट ही एफ पर है तो उसका रे एफ से पास हो रहा है, थोड़ा सा ड्रॉ करना कॉम्प्लिकेटेड लग रहा है, तो कोई बात नहीं, हमारे पास और भी तो बहुत सारे रूल है। Let us suppose कि अगर कोई रे है जो सेंटर ऑफ कर्वेचर से पार हो रहा है, तो हमने क्या सीखा था कि that will retrace its path, मतलब वो इसी पाथ में रिट्रेस हो जाएगा, ये रिफ्लेक्ट होके भी। जैसे मान लो यहाँ से अगर ये ऐसे जा रहा है, जो सेंटर ऑफ कर्वेचर से पास होता हुआ जा रहा है कोई इंसिडेंट रे, तो Reflection के बाद क्या होगा, वो सेंटर ऑफ कर्वेचर के थ्रू ही रिट्रेस कर जाएगा, मतलब वो सेम पाथ से ही रिट्रेस कर जाएगा। ठीक है, तो यानी कि एक रे हमारा ऐसा बनेगा। ठीक है, अब यहाँ पे अगर हम देखें ये जो दोनों लाइंस है ना, जो दोनों रिफ्लेक्टेड रे हैं, they seem to be parallel to each other, right, which means कि ये दोनों रे कहाँ पे मीट कर सकते हैं? अभी नियर बाई तो कहीं मीट नहीं करेंगे भाई, चूंकि ये पैरेलल है, तो इसका मतलब they will end up meeting at infinity, correct. तो हम ऐसे केस में क्या कहेंगे, जब ऑब्जेक्ट फोकस पे है तो भाई तुम्हारा इमेज जो है वो बनेगा एट इन्फिनिटी।
देखो इससे आप कुछ चीज़ें रिलेट कर पा रहे हो क्या? थोड़ी देर पहले हमने फर्स्ट केस में देखा था जब ऑब्जेक्ट इन्फिनिटी पे था तो इमेज बना था फोकस पे, अब जब ऑब्जेक्ट फोकस पे है तो इमेज बना इन्फिनिटी पे, है ना। तो चलो अब हम देखते हैं हमारा सिक्स्थ सिनेरियो, जब हम कह रहे हैं कि the object is between pole and focus. मतलब धीरे धीरे करके ना केस नंबर वन से लेकर के केस नंबर सिक्स तक में हमारा ऑब्जेक्ट जो है पहले इन्फिनिटी में था, फिर बियॉन्ड सी था, फिर सी पे था, फिर सी और एफ के बीच में था, फिर एफ पे था, अब एफ और पी के बीच में है। मतलब धीरे धीरे ये जो है ना मिरर के पास आता जा रहा है ऑब्जेक्ट, ठीक है। और हम ये भी नोटिस कर रहे हैं कि जैसे जैसे ऑब्जेक्ट पास आता जा रहा है तो इमेज के नेचर में भी ना एक चेंज आ रहा है, राइट। जैसे जैसे ऑब्जेक्ट पास आता जा रहा है वैसे वैसे हमारा जो इमेज है ना वो कैसा होता जा रहा है, वो थोड़ा सा एनलार्ज होता जा रहा है, राइट। तो हम लोग इसको भी समराइज करके अभी बताएंगे आपको, ठीक है। तो चलो अभी फिलहाल ये वाला केस देखते हैं, सिक्स्थ केस। तो यहाँ पर मेरा ऑब्जेक्ट फोकस और पोल के बीचों बीच कहीं पर है। Let's say this is our object, ठीक है। यहाँ पर भी let's assume कि एक रे पैरेलल इंसिडेंट हुआ, रिफ्लेक्शन के बाद it will pass through the principal focus, इस तरीके से, ठीक है। एंड let us suppose कि यहीं से यही रे जो है ना, एक ऐसा रे इस पे इंसिडेंट हुआ which is passing through the centre of curvature, ठीक है। तो उसके केस में क्या होगा, उसके केस में it will retrace the same path previous वाले सिनेरियो की तरह। अब यहाँ पे देखो हम क्या देख रहे हैं, जैसे जैसे ये दोनों रेज आगे जा रही है ना, इनके बीच का डिस्टेंस बढ़ता ही चला जा रहा है। इसका मतलब है they are not even parallel to each other, तो आगे जाके मिलने का कोई स्कोप तो है नहीं, बल्कि ये एक दूसरे से और दूर होते जा रहे हैं। इसका मतलब अगर हम इसे, मतलब ये दोनों आगे चल के तो कहीं पे कभी भी मीट नहीं करेंगे, but if we want to make them appear as meeting, तो इसको हम ऐसे करके एक्सटेंड कर सकते हैं और इधर they may appear to meet at a point, ठीक है। तो हम कह सकते हैं कि जहाँ पे ये एक्चुअली मीट तो नहीं कर रहे हैं, but they are appearing to meet at a point. तो यहाँ पर हम क्या कहेंगे कि हमारा इमेज बनेगा, बट चूंकि रियली एक्चुअली में ये रेज मीट नहीं कर रहे हैं तो इसीलिए ये किस टाइप का इमेज बन रहा है, यहाँ पे ये वर्चुअल इमेज बन रहा है, ठीक है। तो हम क्या बता सकते हैं इस केस में, जब ऑब्जेक्ट पोल और फोकस के बीच में है तो इमेज कहाँ पे बन रहा है, बिहाइंड द मिरर, राइट। तो इमेज कहाँ पे बन रहा है, बिहाइंड द मिरर। किस तरह का इमेज बन रहा है, वर्चुअल इमेज बन रहा है, बट इस केस में इरेक्ट इमेज बन रहा है, राइट। देखो ऑब्जेक्ट भी ऊपर की तरफ था, इमेज भी ऊपर की तरफ था, राइट। तो इस केस में इरेक्ट इमेज बन रहा है, ठीक है, और इस केस में एनलार्ज्ड इमेज भी बन रहा है। देखो इमेज का जो साइज़ है ना वो ऑब्जेक्ट से काफ़ी बड़ा है। देखो ऑब्जेक्ट इतना ही बड़ा था, बट यहाँ पर जो वर्चुअल इमेज बन रहा है वो इतना बड़ा है। तो मतलब ये एनलार्ज्ड इमेज है, वर्चुअल इमेज है, इरेक्ट इमेज है, और ये इमेज बिहाइंड द मिरर भी फॉर्म हुआ है, ठीक है। तो बच्चों अभी तक हमने जितने छह सिनेरियोज देखे जिनके लिए हमने रे डायग्राम्स बना, ये उसी का समरी है, ठीक है। अब देखो अब समरी कितना अच्छा समझ में आएगा। हमने क्या किया, हमने केस वन लिया था कि ऑब्जेक्ट इन्फिनिटी पे है, फिर धीरे धीरे ऑब्जेक्ट को हम मिरर के पास लाने लगे, बियॉन्ड सी, फिर सी पे लाए, फिर सी और एफ के बीच में लाए, फिर एफ पे लाए, फिर एफ और पी के बीच में लाए। मतलब धीरे धीरे हम ऑब्जेक्ट को मिरर के करीब लाने लगे। जैसे जैसे हम ऐसा करते रहे तो इमेज का लोकेशन क्या हुआ, मिरर से दूर जाता गया। पहले इमेज बना था एफ में, फिर सी और एफ के बीच में और दूर, फिर सी पे बना थोड़ा और दूर चला गया, फिर बियॉन्ड सी बना और दूर, और फिर इन्फिनिटी पे चला गया, और उसके बाद तो बिहाइंड द मिरर ही बन गया, मिरर के दूसरे तरफ ही बन गया। ओके, इमेज के नेचर की अगर बात करें तो हर जगह ये रियल एंड इन्वर्टेड इमेज बन रहा था, सिवाय तब जब ऑब्जेक्ट मिरर के बहुत ज़्यादा करीब था, करेक्ट। और यहीं पे बच्चों हम इस लर्निंग को रिलेट करेंगे स्पून के साथ। देखो स्पून में आप देखोगे कि जब आप स्पून को अपने आप से थोड़ा दूर रखते हो तो आपको अपना कैसा इमेज दिखता है, अपना इन्वर्टेड इमेज दिखता है। सभी के सभी, सारे के सारे बच्चे अभी तुरंत एक स्पून अपने हाथ में लो और इस चीज़ को एनालाइज करो। देखो आपको अपना इमेज कैसा दिख रहा है, रियल एंड इन्वर्टेड। अब स्पून को धीरे धीरे पास लाते जाओ, पास लाते जाओ, तो बेसिकली आप क्या कर रहे हो, ऑब्जेक्ट को मिरर के पास ला रहे हो। हालांकि यहाँ पे आप मिरर को ही करीब ला रहे हो, but end of the day object भी मिरर के करीब आता जा रहा है। जब आप इसको बहुत ज़्यादा पास लेके आओगे, राइट, मतलब जब ये जो मिरर है ना, ये this is your Concave mirror, right, जब ये मिरर आपके बहुत पास आ जाएगा, लाइक ऑलमोस्ट दिस क्लोज, तो आप देखोगे कि आपकी जो इमेज आ रही है ना, that is coming out as erect, ठीक है। In fact you can try this out with a pen. जैसे पेन को आपने रखा यहाँ पे तो आप देखोगे इसका इन्वर्टेड इमेज आ रहा है, लेकिन जब पेन को एकदम करीब लेके आओगे इसके, तो आप देखोगे कि इसका क्या आ रहा है, इसका एक वर्चुअल इमेज, इसका एक इरेक्ट इमेज आ रहा है। तो ये आपका ये प्रैक्टिकल चीज़ है जो आप करके देख सकते हो कि भाई रे डायग्राम जो बताता है वो सही बताता है, ठीक है। अब इमेज के साइज़ की अगर आप बात करो तो आप देखोगे शुरुआत में ना जब ऑब्जेक्ट बहुत दूर था तो आपका इमेज का साइज़ छोटा था, उसके बाद भी छोटा था, छोटा था बट मतलब थोड़ा कम छोटा था, फिर धीरे धीरे करके सेम साइज़ का हुआ, फिर थोड़ा बड़ा इमेज बनने लगा, फिर और बड़ा इमेज बनने लगा, और फिर और बड़ा इमेज बनने लगा।
राइट। तो मतलब जैसे जैसे ऑब्जेक्ट मिरर के पास आने लगा वैसे वैसे क्या होते होने लगा, वैसे वैसे जो इमेज का साइज है वो धीरे धीरे बड़ा होने लगा, ठीक है। So this is the pattern that we observe while we study the image formation in concave mirror. तो मैं सिंसियरली सभी बच्चों को रिक्वेस्ट करूंगी कि आप रे डायग्राम्स तो प्रैक्टिस करो ही, साथ ही साथ स्पून के साथ इसको करके देखो, so that will you know excite you all the more. Concave mirror का रे डायग्राम सबको क्रिस्टल क्लियर हुआ कि नहीं हुआ? नहीं अगर हुआ है तो प्रैक्टिस करते रहो, उसी से ये क्रिस्टल क्लियर होगा, ठीक है। वैसे तो मुझे उम्मीद है कि क्रिस्टल क्लियर हो चुका होगा, है ना। तो अब चलो आगे बढ़ते हैं और देखते हैं Convex Mirror का सिचुएशन, ठीक है। अब हमारे पास क्या है, ये ये एक Convex Mirror है, इसीलिए देखो ये बल्जिंग आउटवर्ड है, तो ऑब्जेक्ट मेरा इधर बैठाया जाएगा अब इस केस में, ठीक है, बहुत बढ़िया। तो पहला सिनेरियो मैंने लिया कि object is at infinity. Object जब भी इन्फिनिटी पे होता है तो हम एज्यूम करते हैं कि जो इंसिडेंट रेज हैं वो पैरेलल रेज आ रही हैं, ठीक है। तो मैंने यहाँ भी एज्यूम किया कि भाई ऑब्जेक्ट कहीं इन्फिनिटी पे है, एक इस तरह से पैरेलल रे प्रिंसिपल एक्सिस के पैरेलल मिरर पे आई। मिरर पे आके क्या होगा इस रे के साथ, ध्यान रखना है ये Convex Mirror है, यानी कि डाइवर्जिंग मिरर है, तो यानी कि जो रेज है ना वो इस तरीके से डाइवर्स हो जाएंगी, ठीक है। तो रे तो भाई डाइवर्स डाइवर्ज हो गई, ठीक है। अब उसी तरह से लेट से कि इधर से अगर एक और पैरेलल रे आ रही थी तो वो भी इस पे फॉल करने के बाद ऐसे डाइवर्ज हो गई, क्योंकि ये डाइवर्जिंग मिरर है, ये तो ऐसे फैला देती है ना रेज को। तो अब ये लोग आपस में तो कभी नहीं मिलेंगे, ये रिफ्लेक्टेड रे और ये रिफ्लेक्टेड रे आपस में रियली तो कभी नहीं मिलेंगे, बट अगर हम इनको पीछे की तरफ ऐसे कनेक्ट करें so they may appear to meet at a point and that is the point जहां पर इसका एक वर्चुअल इमेज बनेगा। तो ये कौन सा पॉइंट है, एफ। तो यहाँ पे किस तरह का इमेज बनेगा, यहाँ पे बनेगा वर्चुअल इमेज, ठीक है। तो Convex Mirror के केस में जब ऑब्जेक्ट इन्फिनिटी पे है तो इमेज कहाँ पे बनता है, इमेज बनता है तो फोकस पे ही, बट किस तरह का इमेज बनता है, वर्चुअल इमेज बनता है। चलो अब देखते हैं दूसरा सिनेरियो, जब हम कहते हैं कि object is between pole and infinity. यहाँ पे ना हमने उतने अलग अलग सिनेरियोज नहीं लिए, क्योंकि यहाँ पे इन्फिनिटी पे एक तरह का इमेज होता है और इन्फिनिटी और पोल के बीच में कहीं भी रख दो तो वहाँ पे सिमिलर टाइप का इमेज हमें मिलता है। तो ऐसा एक जनरलाइज्ड एक पोजीशन कर दिया कि भाई ऑब्जेक्ट हमारा कहाँ पे है, ऑब्जेक्ट जो है वो पोल और इन्फिनिटी के बीच में कहीं भी है, राइट। ये पोल है और ये इन्फिनिटी है, लेट अस से कहीं पर भी एक ऑब्जेक्ट है, तो ये मेरा ऑब्जेक्ट है, ठीक है। तो लेट से ऑब्जेक्ट से एक इंसिडेंट रे गया parallel to principal axis, reflection के बाद क्या हो जाएगा, डाइवर्ज हो जाएगा इस तरीके से। अब let us से कि इसी ऑब्जेक्ट से एक और रे गया जो वर्चुअली ऐसा दिख रहा है कि वो सी से पास हो रहा है, ठीक है। Let us से कि वो जो है वर्चुअली ऐसा दिख रहा है कुछ इस तरीके से, कि वर्चुअली वो सी से पास होता हुआ दिख रहा है। तो ऐसे रे के साथ क्या होगा, रिफ्लेक्शन के बाद it will retrace the same path, ये सेम पाथ को रिट्रेस करेगा, उसी पाथ पे जाएगा। तो ऐसे केस में हम क्या देख रहे हैं, क्या ये दोनों रेज, दोनों रिफ्लेक्टेड रेज कभी भी मिलेंगे? रियलिटी में तो कभी नहीं मिलेंगे क्योंकि दोनों जो है एक दूसरे से दूर जाते जा रहे हैं, लेकिन virtually they may appear to meet at a point. ठीक है, तो हम लोग देख रहे हैं कि वर्चुअली ये लोग इस पॉइंट पर मीट करते हुए दिख रहे हैं। ठीक है, दिस इज द पॉइंट. तो यहाँ पर इस तरह से इमेज बनेगा। अभी इस इमेज की अगर हम बात करें, so this is the image. तो अगर हम इस इमेज के नेचर की बात करें तो किस तरह का इमेज बना है? ऑब्वियसली वर्चुअल इमेज बना है, क्योंकि ये रिफ्लेक्टेड रेज रियल तो मीट की ही नहीं है, they appear to meet at that point. साफ साफ दिख रहा है कि ऑब्जेक्ट के हाइट के मुकाबले इमेज का हाइट बहुत कम है, यानी कि किस तरह का इमेज है, डिमिनिश्ड इमेज है। इमेज भी इरेक्ट ही है, जैसा ऑब्जेक्ट है वैसे इमेज है, तो उसीलिए इरेक्ट इमेज। तो वर्चुअल, इरेक्ट और डिमिनिश्ड इमेज यहाँ पे बना, और कहाँ पे बना? The image is formed between pole and principal focus. तो बच्चों रे डायग्राम से हमने जो सीखा Convex Mirror के केस में, अगर उसे समराइज करना हो तो हम कह सकते हैं कि ऑब्जेक्ट का लोकेशन अगर इन्फिनिटी है और अगर वो इन्फिनिटी से करीब है, मतलब अगर ऑब्जेक्ट पास है या ऑब्जेक्ट दूर है, दो ही सिचुएशन हमने देखा, तो हमारा इमेज का लोकेशन कैसा होता है? अगर ऑब्जेक्ट इन्फिनिटी पे है तो इमेज बनता है फोकस पे, अगर ऑब्जेक्ट थोड़ा पास है तो इमेज बनता है between pole and focus behind the mirror. दोनों ही केस में इमेज जो है वो बिहाइंड द मिरर बनता है। चूंकि बिहाइंड द मिरर बनता है इसीलिए दोनों ही केस में इमेज होता है वर्चुअल एंड इरेक्ट। इमेज का जो साइज है वो दोनों ही केस में डिमिनिश्ड होता है, किसी में बहुत ज़्यादा डिमिनिश्ड, किसी में थोड़ा कम डिमिनिश्ड। ठीक है, सो इतना ही फर्क होता है। तो इसमें एक चीज़ आपने नोटिस किया, Concave Mirror के केस में अधिकतर सिचुएशन में हमें इन्वर्टेड इमेज मिलता है, है ना, लेकिन Convex Mirror में हमें हमेशा इरेक्ट इमेजेस मिलते हैं। इसीलिए आप हम आगे चल के डिस्कस करेंगे कि Convex Mirror को हम रियर व्यू मिरर की तरह व्हीकल्स में यूज करते हैं। तो बच्चों कॉनकेव और Convex Mirror में इमेज फॉर्मेशन कैसा होता है ये तो अब क्रिस्टल क्लियर हो चुका होगा, राइट। तो अब देखना ये है कि इन मिरर्स को हम कौन-कौन से तरह के मिरर्स के तौर पे यूज करते हैं। ठीक है, तो इसके लिए इनके प्रॉपर्टी पे फोकस करो। Convex Mirror में कैसे इमेजेस बनते हैं? वर्चुअल, इरेक्ट और डिमिनिश्ड, मतलब छोटे साइज का इमेज बनता है लेकिन सीधा इमेज बनता है, उल्टा इमेज नहीं बनता है, राइट। तो इसीलिए Convex Mirrors को हम यूज करते हैं रियर व्यू मिरर की तरह। ड्राइवर को देखा है, जब भी कोई ड्राइवर गाड़ी चलाता है, बाइक पे हो या कार पे हो, उनकी जो रियर व्यू मिरर होती है ना, वो मिरर क्या करती है, पीछे का, पीछे जो ट्रैफिक का पूरा व्यू है ना, वो पूरा व्यू देती है। एक छोटे से मिरर में पीछे का इतना बड़ा जो एरिया है ना, कितनी सारी व्हीकल्स हैं, उसका व्यू दे देती है। यानी कि कैसे इमेज की ज़रूरत है मुझे, डिमिनिश्ड, और कैसे इमेज की ज़रूरत है, इरेक्ट की।
है ना। तो ऐसा इमेज कौन दे सकता है? Convex Mirror. इसीलिए रियर व्यू मिरर्स की तरह हम हमेशा यूज करते हैं Convex Mirrors को। Concave Mirrors को हम कहाँ यूज करते हैं? देखो Concave Mirror में ना हमें बड़े इमेजेस भी मिल सकते हैं, राइट। लाइक ऑब्जेक्ट के पोजीशन को अगर हम सेट कर लें तो we can get enlarged images also. तो इस वजह से हम Concave Mirror को शेविंग मिरर की तरह यूज करते हैं, क्योंकि जब कोई शेव करता है तो उसे एक बहुत एनलार्ज्ड पिक्चर चाहिए होती है अपनी फेस की, ताकि वो अच्छे से शेव कर पाए। सिमिलरली जब आप डेंटिस्ट के पास जाते हो तो आपने देखा होगा उनके हाथ में एक मिरर होता है जो उन्हें आपके दांत का एक एनलार्ज्ड व्यू देता है, राइट। आपका दांत इतना छोटा है बट उसको मिरर में इतना बड़ा दिख रहा है, तो उसे उसके अंदर क्या हो रहा है नहीं हो रहा है वो ज़्यादा अच्छे से दिख रहा है। तो डेंटिस्ट भी जिस मिरर का यूज़ करते हैं अपने दांत को, आपके दांत को इन्वेस्टिगेट करने के लिए, that is a Concave Mirror. इतना ही नहीं, Concave Mirror की एक प्रॉपर्टी और होती है, ये क्या कर सकती है, ये कन्वर्जिंग मिरर होती है, राइट। ये लाइट रेज को एक पॉइंट पे मीट करा सकती है। तो इस प्रॉपर्टी की वजह से Concave Mirror को, in fact large sized Concave Mirrors को हम अक्सर सोलर फर्नेसेस में यूज़ करते हैं। सोलर फर्नेसेस में इन मिरर्स का क्या काम होता है, जो सनलाइट है सनलाइट को ये फोकस करके एक पॉइंट पर लेके आती है। अब पूरा सनलाइट को एक पॉइंट पर लेकर आओगे तो बहुत सारा हीट हो जाएगा, right, which will be useful in a solar furnace. इसके अलावा ये टॉर्च में, व्हीकल हेडलाइट्स में, सर्च लाइट्स में, इस तरह के लाइट्स में भी यूज होता है। अब Spherical Mirrors में जब हम कैलकुलेशन पार्ट में जाते हैं कि भाई मेरा ऑब्जेक्ट इतना बड़ा है तो इमेज कितना बड़ा होगा, मेरा ऑब्जेक्ट यहाँ पर है तो इमेज कहाँ पर बनेगा, तो इस तरह के कैलकुलेशन वाले पार्ट में जैसे ही हम जाते हैं तो वहाँ पर कुछ Sign convention है जो हमें फॉलो करना होता है, क्योंकि अगर हम Sign convention फॉलो नहीं करेंगे तो सारी चीज़ें हौच पौच हो जाएंगी, राइट। तो चलो फटाफट से देखते हैं कि कौन से Sign convention है। सबसे पहला कन्वेंशन ये है कि all the distances are measured from pole. तो पोल हमारा वो है, ओरिजिन है, जैसे ग्राफ पे प्लॉट करते हैं तो ओरिजिन होता है ना, वैसे यहाँ पे पोल है। नंबर टू होता है कि ऑब्जेक्ट को हम हमेशा मिरर के लेफ्ट हैंड साइड में प्लेस करते हैं, ठीक है। नंबर थ्री, कोई भी डिस्टेंस जो पोल के लेफ्ट हैंड साइड में हो वो नेगेटिव होता है और कोई भी डिस्टेंस जो पोल के राइट हैंड साइड में हो वो पॉजिटिव होता है। इसका मतलब जो ऑब्जेक्ट है उसको हम हमेशा लेफ्ट हैंड साइड में रखते हैं, which means object का जो डिस्टेंस है वो क्या होगा, पोल से मेजर करेंगे और वो हमेशा नेगेटिव होगा, ठीक है, ओके। इसके अलावा जितने भी हाइट हम प्रिंसिपल एक्सिस के ऊपर मेजर करेंगे वो पॉजिटिव होगा, जो भी हाइट हम प्रिंसिपल एक्सिस के नीचे मेजर करेंगे वो नेगेटिव होगा, ठीक है। तो इन कन्वेंशन के साथ I think we are all set. और इन कन्वेंशन को हमेशा याद रखना है, क्योंकि अगर आप कन्वेंशन को इग्नोर कर दिए या भूल गए तो सारी गड़बड़ हो जाएगी। तो चलो अब देर किस बात की, अब हम देखेंगे Mirror Equation. Mirror Equation एक बहुत ही मस्त चीज़ है, एक ऐसा इक्वेशन है जो इमेज डिस्टेंस, ऑब्जेक्ट डिस्टेंस और Focal Length, इन तीनों के बीच में एक रिलेशनशिप एस्टैब्लिश कर देता है।
रिलेशनशिप कैसा? ये इक्वेशन कहता है कि one by U plus one by V is equal to one by F, जहां पर u object distance है, v image distance है और f focal length है। अब देखो हमारा काम कितना आसान हो गया। अगर आपको पता है कि ऑब्जेक्ट कहाँ पे प्लेस्ड है और अगर आपको उस मिरर का Focal Length पता है तो आप निकाल सकते हो कि भाई इमेज कहाँ पे बनेगा। अगर आपको पता है कि इमेज यहाँ पे बनाना है तो आपको v पता है, और अगर आपको उस मिरर का Focal Length पता है तो आप फाइंड आउट कर सकते हो कि ऑब्जेक्ट को कहाँ पे रखना है, राइट। तो है ना मस्त चीज़ Mirror Equation. तो Mirror Equation को आप तरह तरह के सिचुएशन में अप्लाई कर सकते हो, बस आपको एक ही बात का ध्यान रखना है कि आपको Sign convention यहाँ पे भी फॉलो करना है, ठीक है। जैसे मान लो अगर हम Concave Mirror की बात कर रहे हैं तो Concave Mirror में जो एफ होता है that is negative, focal length negative होता है। क्यों? क्योंकि Concave Mirror याद कर लो फटाफट से, Concave Mirror में क्या होता है, जब रेज ऑफ लाइट उनमें फॉल करती है तो वो जाके एक पॉइंट पे मीट करती है, that is your principal focus. तो देखो प्रिंसिपल फोकस किस तरफ है, पोल के राइट हैंड साइड पे है, तो यानी कि प्रिंसिपल फोकस का डिस्टेंस जो पोल से है that is negative, तो इसीलिए Concave Mirror में F is negative. Convex mirror की बात करें तो यहाँ पे सिचुएशन थोड़ा सा उल्टा होता है। यहाँ पे जिस पॉइंट पे रेज मीट करती हुई दिख रही है वो पॉइंट पोल के लेफ्ट हैंड साइड में होता है, इसीलिए Convex Mirror के केस में Focal Length is positive. इसको कभी भी रटना नहीं है कि Focal Length किसके केस में पॉजिटिव और किसके केस में नेगेटिव। क्या याद रखना है, इस डायग्राम को याद रखना है। Concave Mirror कैसा होता है, Convex Mirror कैसा होता है। इस डायग्राम को रिकॉल करने में आपको कुछ सेकेंड्स ही लगेंगे, राइट। तो it is better to remember these diagrams rather than memorising कि भाई इसमें पॉजिटिव उसमें नेगेटिव, ठीक है ना। तो Mirror Equation समझ में आ गया। अब Mirror Equation की बात कर ही रहे हैं तो ऑब्जेक्ट डिस्टेंस की भी बात कर लेते हैं। देखो चाहे कॉनकेव हो या कॉन्वेक्स हो, दोनों ही मिरर में ऑब्जेक्ट डिस्टेंस हमेशा नेगेटिव होता है। क्यों? क्योंकि हमारा एक कन्वेंशन ये था कि ऑब्जेक्ट को हम हमेशा लेफ्ट हैंड साइड में ही रखते हैं, तो भाई ऑब्जेक्ट डिस्टेंस नेगेटिव ही होगा ना। तो बच्चों यहाँ पर डिस्कस करेंगे हम लोग एक और concept which is magnification. Magnification word आया है मैग्नीफाई से। मैग्नीफाई मतलब किसी चीज़ को बड़ा कर देना। तो इससे थोड़ा बहुत आइडिया लग रहा होगा, लग रहा है नहीं लग रहा है? मैग्नीफिकेशन का मतलब है कि जो हमारा इमेज बना वो ऑब्जेक्ट के मुकाबले कितना बड़ा है या कितना छोटा है, राइट। तो यहाँ पर हम इमेज की हाइट की बात कर रहे हैं विथ रिस्पेक्ट टू ऑब्जेक्ट का हाइट। तो मैग्नीफिकेशन को हम मैथमेटिकली कैसे डिफाइन करते हैं, image height by object height, जिसे एच डैश बाई एच से भी हम डिनोट करते हैं। अब इसको डिफाइन करने का एक और तरीका होता है, that is in terms of image distance और ऑब्जेक्ट डिस्टेंस, ठीक है। हम नोटिस करते हैं इमेज का हाइट और ऑब्जेक्ट के हाइट का जो रिलेशन है that is proportional to image का डिस्टेंस एंड ऑब्जेक्ट का डिस्टेंस। तो हम ऐसा भी कह सकते हैं कि magnification is equal to minus V by U, जहाँ पे we image distance है और you object distance है। अब ये माइनस साइन यहाँ पे बैठ के क्या कर रहा है? <laughs> सो देखो माइनस साइन का सिंपल सा रोल है। माइनस अगर मैग्निफिकेशन नेगेटिव निकल रहा है, इसका मतलब क्या है कि जो इमेज है, अगर ऑब्जेक्ट ऊपर की तरफ है तो इमेज नीचे की तरफ है, which means the image is inverted, ठीक है। अगर मैग्निफिकेशन पॉजिटिव निकल के आती है वैल्यू, इसका मतलब है कि ऑब्जेक्ट भी इरेक्ट था और इमेज भी इरेक्ट है, ठीक है। तो मतलब दोनों इरेक्ट इमेजेस हैं। अभी अभी मैंने बताया था, राइट, अगर आप एक स्पून लो अपने हाथ में तो आप देखोगे जब आप स्पून के सामने तरफ से देख रहे हो तो आपकी इन्वर्टेड इमेज बन रही है, जब पीछे की तरफ से देख रहे हो तो आपकी इरेक्ट इमेज बन रही है, राइट। तो इमेज इन्वर्टेड है या इरेक्ट है ये कौन बताता है? ये बताता है मैग्निफिकेशन का ये माइनस साइन बताता है। तो चलो बच्चों देखते हैं एक प्रॉब्लम। तो क्वेश्चन कह रहा है a small candle 2.5 centimetre in size is placed at 27 centimetre in front of a concave mirror of radius of curvature 36 centimetre. तो यहाँ पर मुझे मिरर का रेडियस ऑफ कर्वेचर दिया हुआ है। कैसे मिरर की बात हो रही है यहाँ पे? Concave mirror की बात हो रही है, ठीक है। तो Concave mirror में लेट से ये मेरा कैंडल है जो कि मिरर के लेफ्ट हैंड साइड में है, तो ये इसका ऑब्जेक्ट डिस्टेंस है, तो ऑब्जेक्ट डिस्टेंस क्या हो जाएगा? नेगेटिव हो जाएगा। तो यहाँ पर ऑब्जेक्ट डिस्टेंस u दिया हुआ है 27 सेंटीमीटर और Sign convention के हिसाब से मैंने नेगेटिव साइन लगा दिया। अब हमें और क्या वैल्यूज दी हुई हैं? फोकल लेंथ दी हुई तो नहीं है बट हम निकाल सकते हैं क्योंकि रेडियस ऑफ कर्वेचर दिया हुआ है और रेडियस ऑफ कर्वेचर का आधा होता है focal length. But sign convention यहाँ भी यूज करना है। Concave mirror के केस में जो फोकस होता है वो भी लेफ्ट हैंड साइड की तरफ होता है, तो इसीलिए फोकल लेंथ नेगेटिव होगा। So this will be minus eighteen centimetre. अब मुझे निकालना क्या है, at what distance from the mirror should a screen be placed in order to obtain a sharp image. मतलब मैं इमेज पाने के लिए स्क्रीन कहाँ पे रखूं, तो बेसिकली मुझे निकालना है इमेज डिस्टेंस की वैल्यू। कैसे निकालेंगे? Mirror Equation से। Mirror Equation कहता है one by U plus one by V is equal to one by F, ठीक है। तो one by V will be equal to one by F minus one by U, ठीक है। तो वन बाई एफ हो गया minus one by eighteen minus minus of, that means minus minus plus हो जाएगा वन बाई ट्वेंटी सेवन। अब एटीन और ट्वेंटी सेवन का अगर हम एलसीएम ले that will come out to be fifty four, eighteen three ज़ा फिफ्टी फोर तो माइनस थ्री, ट्वेंटी सेवन टू ज़ा फिफ्टी फोर, तो ये हो गया minus one by fifty four. Therefore V की वैल्यू हो जाएगी माइनस फिफ्टी फोर सेंटीमीटर, ठीक है। तो इसका मतलब है इमेज का जो डिस्टेंस है वो भी नेगेटिव आया, मतलब जो इमेज बनेगा वो भी इधर ही कहीं बनेगा, ठीक है। ये तो क्लियर हो गया, ग्रेट। अब चलो स्क्रीन हम कहाँ प्लेस करेंगे, 54 सेंटीमीटर फ्रॉम the mirror. तो एक पार्ट तो हमने आंसर कर लिया। दूसरा पार्ट कह रहा है describe the nature and size of the image, ठीक है। अब देखो मिरर के इस तरफ ऑब्जेक्ट है और इसी तरफ इमेज भी बन रहा है, इसका मतलब है इमेज का नेचर कैसा होगा, रियल होगा।
हम्म, होगा। इन्वर्टेड होगा। कैलकुलेट करके देखते हैं कैसे कैलकुलेट करेंगे। देखो u की वैल्यू मुझे पता है, v की वैल्यू मैंने निकाल ली है। इन दोनों वैल्यू से मैं मैग्निफिकेशन m की वैल्यू निकाल सकती हूँ, which is minus v by u। अब माइनस ऑफ माइनस फिफ्टी फोर हो जाएगा प्लस फिफ्टी फोर, u के जगह हम लिख देंगे minus twenty seven, twenty seven to ज़ा फिफ्टी फोर, सो मैग्निफिकेशन की वैल्यू माइनस टू आ गई। माइनस वैल्यू मैग्निफिकेशन की है, मतलब जो मेरा इमेज है वो कैसा इमेज है, इन्वर्टेड। तो यहाँ लिखते चलते हैं कि इस केस में जो मेरा इमेज होगा वो कैसा होगा, वो होगा रियल, वो होगा इन्वर्टेड। अब बात करेंगे इमेज के साइज की। अब मुझे ये भी पता है कि magnification is also equal to height of the image by height of the object. Magnification की वैल्यू कितनी आ गई यहाँ पर, माइनस टू, ठीक है। तो minus two is equal to height of the image by height of the object, यहाँ पे दिया हुआ है 2.5 सेंटीमीटर, तो लिख दिया। तो यानी कि height of the image is equal to minus five centimetre. Minus तो ये बता रहा है कि इमेज मेरा इन्वर्टेड है और इमेज की हाइट कितनी है, 5 सेंटीमीटर, यानी कि इमेज कैसा है, इससे बड़ा है साइज में। सो यानी कि द इमेज इज एनलार्ज्ड, ठीक है। तो हमने बता दिया इमेज के नेचर के बारे में। कभी नोटिस किया है कि एक स्ट्रेट सीधी अच्छी खासी पेंसिल को जब आप एक कांच के ग्लास में जिसमें पानी हो उसमें डाल देते हो तो आपकी पेंसिल देखो कैसी दिखती है, ऐसा लगता है जैसे बीच में से टूटा हुआ है, बट ये ब्रोकन है नहीं। देखो अच्छी खासी पेंसिल है, बट इसको इसमें डालते ही ऐसा लगता है जैसे ये बेंड हो गई है बीच में या फिर ये टूट चुकी है बीच में। ऐसा क्यों होता है? इसका जवाब है Refraction of light. यस, अभी तक तो कहानी सुनी हमने रिफ्लेक्शन की, अब बारी है Refraction की। तो Refraction of light एक ऐसा फिनोमिनन है जो कहता है कि जब भी लाइट एक मीडियम से दूसरे मीडियम में एंट्री मारता है तो ये बेंड कर जाता है, ठीक है। तो रिफ्लेक्शन क्या कहता था? Reflection एक मीडियम से दूसरे मीडियम में एंटर करने की बात ही नहीं करता था। रिफ्लेक्शन कहता था कि जैसे ही दो मीडियम के बाउंड्री पे लाइट आता है तो ये बाउंस बैक कर जाता है, ठीक है। यहाँ पे कह रहा है कि जब लाइट उस इंटरफेस पे जाता है तो ये अ-, अगले मीडियम पे घुस जाता है, बट जैसे ही वो दूसरे मीडियम पे एंटर करता है तो ये अपना जो इसका एक्चुअल पाथ था उससे वो बेंड कर जाता है, और इस बेंडिंग ऑफ लाइट को ही हम कहते हैं Refraction of light. जिस तरह से रिफ्लेक्शन के केस में हमने लॉज ऑफ रिफ्लेक्शन पढ़ा था, उसी तरह Refraction के केस में हम पढ़ेंगे लॉज ऑफ Refraction. उससे पहले ये जान लो, जैसे वहां पे इंसिडेंट रे होता था, यहाँ भी इंसिडेंट रे है। जो रे इस फॉल कर रही है वो इंसिडेंट रे है। Refraction होने के बाद जो रे बेंड होके जा रही है दूसरे मीडियम पे, उस रे को हम कहते हैं रिफ्रैक्टेड रे, ठीक है। और अपना नॉर्मल तो है ही भाई, जो परपेंडिकुलर हमने बनाया है, है ना। तो अब पहला रूल क्या कहता है, पहला लॉ ऑफ Refraction कहता है incident ray, refracted ray and normal all lie in the same plane.
तो ये जो पहला लॉ है it is very similar to the first law of reflection, ठीक है, ओके। दूसरा लॉ क्या कहता है, लॉज ऑफ रिफ्लेक्शन के केस में दूसरा लॉ कहता था कि angle of incidence is equal to angle of reflection. अब यहाँ पे angle of incidence is equal to angle of refraction, नहीं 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 नहीं, यहाँ पे ये रूल बराबर नहीं है। सेकेंड लॉ कहता है कि sine of angle of incidence by sine of angle of refraction is equal to constant. ये कहता है कि अगर हम एक पर्टिकुलर पेयर ऑफ मीडियम की बात कर रहे हैं, मतलब let us से एक तरफ वाटर है दूसरी तरफ एयर है, तो अगर हम एक पर्टिकुलर पेयर ऑफ मीडियम की बात कर रहे हैं, अगर हम एक स्पेसिफिक लाइट की बात कर रहे हैं, ठीक है, तो उसके लिए sine of I divided by sine of R is equal to a constant, ठीक है। And this is a very important law, और इस लॉ को कहा जाता है स्नेल्स लॉ। यहाँ पे आई एंगल ऑफ इंसिडेंस है और आर एंगल ऑफ रिफ्रैक्शन है। बच्चों एक बहुत इंपॉर्टेंट सवाल यहाँ पे ये आ जाता है कि ये जो कांस्टेंट की बात करी हमने स्नेल्स लॉ में, ये कांस्टेंट आखिर है क्या? And the answer is refractive index. तो एक्चुअली अगर ध्यान से देखो, अगर इस मैथमेटिकल एक्सप्रेशन को देखो ध्यान से, sine I by sine R is equal to constant, और मैंने बोला ये कांस्टेंट Refractive Index है, यानी कि refractive index is sine I by sine R. तो Refractive Index हमें एक तरीके से ये बताता है कि बेंडिंग कितना हुआ। अब रिफ्रैक्शन के दौरान बेंडिंग तो हुआ, बेंडिंग ज़्यादा हुआ या कम हुआ वो बताता है Refractive Index. कैसे? आप खुद लॉजिकली सोचो कि भाई बेंडिंग कितना हुआ का मतलब है, जैसे मान लो रे ऑफ लाइट ये एक मीडियम है, ठीक है, मतलब ये इधर एयर है और इधर वाटर है। अब एक रे ऑफ लाइट ऐसे फॉल की, आइडियली इसे ऐसे ही जाना था, बट क्या हुआ, ये या तो जैसे जाना था उससे दूर चली गई या जैसे जाना था उससे और ऐसे टेढ़ी हो गई। तो भाई बेंडिंग कितनी हुई, इतनी हुई, इतनी हुई या इतनी हुई, ये कौन बताएगा कि भाई sine I by sine R का रेशियो कितना है, राइट right? मतलब एंगल ऑफ इंसिडेंस और एंगल ऑफ रिफ्रैक्शन में बदलाव आया होगा बेस्ड ऑन कितना बेंडिंग हुआ। तो sine I by sine R जो है हमें वो मेजर बताता है कि बेंडिंग का एक्सटेंट कितना है। जनरली Refractive Index को हम स्मॉल एन से डिनोट करते हैं। Refractive Index को समझने का एक और नजरिया है। अगर मैं पूछूं ना एक बहुत बेसिक सा सवाल कि ये लाइट की बेंडिंग हो ही क्यों रही है, ऐसा क्या मैजिक हो रहा है कि भाई लाइट जब एयर में से वाटर में जा रहा है या वाटर में से ग्लास में जा रहा है या एयर में से ग्लास में जा रहा है, तो क्या मैजिक हो रहा है जिसकी वजह से लाइट बेंड कर जा रहा है? तो बेसिकली हो ये रहा है कि जो लाइट की जो वेलोसिटी है, लाइट की जो स्पीड है, जिस तेज़ी से लाइट मूव कर रहा है वो चेंज हो जाता है डिफरेंट डिफरेंट मीडियम में। तो it is like जब तक मान लो लाइट एयर में था तो वो एक स्पीड से मूव कर रहा था, जैसे ही दूसरे मीडियम पे गया इसकी स्पीड बदल गई, अब स्पीड धीरे हो गई तो ये ऐसे मूव चला गया, स्पीड जल्द और फास्ट हो गई तो ऐसे चला गया, राइट। तो बेसिकली इसकी स्पीड कम बेसी होने की वजह से ही ये बेंडिंग होती है।
तो इसीलिए Refractive Index को डिफाइन करने का एक तरीका ये भी होता है कि refractive index of a particular medium is the speed of the light in air divided by speed of the light in that medium. तो speed of light in air तो हमें पता है three into ten to the power eight metre per second, which is denoted by c, divided by speed of light in that medium. अगर उसे हम v से डिनोट करें तो हम कह सकते हैं refractive index n is equal to c by v। तो यहाँ से हमें यह भी पता चला कि Refractive Index का जो वैल्यू है ये डिपेंड करता है मीडियम के नेचर पे, कि ग्लास है कि एयर है कि वाटर है, मीडियम का नेचर क्या है उस पर डिपेंड करेगा Refractive Index का वैल्यू। Refractive Index का वैल्यू एंगल ऑफ इंसिडेंस पे डिपेंड नहीं करता है। फर्क नहीं पड़ता है कि एंगल ऑफ इंसिडेंस कितना है, लाइट किस तरीके से फॉल किया था बाउंड्री पे, उससे कोई फर्क नहीं पड़ता है। It only depends on the nature of the medium. अब आप एक चीज़ ऑब्जर्व करोगे जैसे जैसे हम आगे बढ़ेंगे कि ये Refraction की पूरी कहानी में ना हम रेयरर मीडियम और डेंसर मीडियम की बहुत बातें करते हैं। तो सबसे पहले उसे क्लैरिफाई कर लेते हैं कि यहाँ पर ये डेंसर मीडियम का मतलब हम डेंसिटी, मास डेंसिटी की बात नहीं कर रहे हैं। मास डेंसिटी जो कि मास पर यूनिट वॉल्यूम होता है, बट उसकी बात हम यहाँ कर नहीं रहे। यहाँ बात कर रहे हैं हम optical density of a medium की। Optical density क्या होता है? किसी भी मीडियम की कितनी एबिलिटी है लाइट को Refract कराने की, लाइट को बेंड कराने की कितनी एबिलिटी है किसी मीडियम में, उसे हम Optical density कहते हैं। ठीक है, तो जिस मीडियम का Refractive Index ज़्यादा होता है वो ऑप्टिकली डेंसर मीडियम होता है। जिस मीडियम का Refractive Index कम होता है वो ऑप्टिकली रेयरर मीडियम होता है। ठीक है, बात समझ में आ गई? ओके, अब अगर मैं पूछूं कि डेंसर मीडियम और रेयरर मीडियम में से किस मीडियम में लाइट का स्पीड अधिक होगा, बताओ। अभी अभी हमने क्या सीखा था? Refractive Index को डिफाइन करने का एक तरीका सीखा था कि refractive index is equal to speed of light in air by speed of light in the medium. तो इसका मतलब किसी भी मीडियम का जो Refractive Index का वैल्यू है और उस मीडियम में लाइट की जो स्पीड है, ये दोनों इनवर्सली प्रोपोर्शनल है। तो अगर मैं ऑप्टिकली डेंसर मीडियम की बात कर रही हूँ तो वहाँ पे Refractive Index ज़्यादा है, तो वहाँ पर लाइट की जो स्पीड है वो कम है। उसी तरह अगर मैं रेयरर मीडियम की बात कर रही हूँ तो वहाँ पर Refractive Index की वैल्यू कम है, लेकिन जो लाइट की जो स्पीड है वो ज़्यादा है। कुल मिला के कहानी यूँ हुई कि एक रेयरर मीडियम में लाइट की जो स्पीड है वो ज़्यादा है compare to a denser medium. तो इन सारे चीज़ों के अंडरस्टैंडिंग के बाद अब देखो Refraction कितने जल्दी समझ में आएगा। ठीक है, तो इसका मतलब ये हुआ कि अगर हमारे पास एक रे ऑफ लाइट है जो रेयरर मीडियम से डेंसर मीडियम में जा रहा है, तो उसके साथ क्या हो रहा है, रेयरर से डेंसर जा रहा है, मतलब पहले उसकी स्पीड ज़्यादा थी, अब उसकी स्पीड स्लो डाउन हो गई। तो पहले तेज़ी से मूव कर रहा था और अब धीरे मूव करने लग गया। तो ऐसे केस में क्या होगा, मान लो ये मेरा नॉर्मल है, ठीक है, तो लाइट यूँ जूं तेज़ी से आ रही थी, लेकिन जैसे ही इधर गई तो उसकी स्पीड कम हो गई, तो बेचारा कम हो गया, तो क्या हुआ, ये नॉर्मल के करीब आ जाता है। That's why rarer to denser medium में जाते दौरान जो लाइट है after refraction bends towards the normal.
और वहीं जब उल्टा होता है, जब डेंसर टू रेयरर मीडियम आता है तो क्या होता है, इसकी स्पीड पहले कम होती है और उसके बाद जूम बढ़ जाती है। तो जैसे ही बढ़ जाती है तो क्या होता है, कुल मिला के उसकी वजह से it goes away from the normal. ठीक है, तो लॉजिक समझ में आया? अगर समझ में आया तो अब इसे अपने फिंगर टिप्स पे रख लो कि कभी भी light rarer to denser medium जाएगी तो it will bend towards the normal, कभी भी ये डेंसर टू रेयरर मीडियम आएगी तो it bends away from the normal. कैसे याद रखोगे? देखो, डेंसर से रेयरर मीडियम आ रहा है मतलब लाइट की स्पीड जो है वो कम से ज़्यादा हो रही है, ज़्यादा स्पीड हो रही है मतलब भागने की आज़ादी, आज़ादी मतलब नॉर्मल से दूर जाना है, आज़ादी मतलब मम्मी पापा से दूर जाना है, तो आज़ादी is normal से दूर चला गया, bends away from the normal. ऐसे आप इसे याद रख सकते हो। तो बच्चों Refraction का जो ये पूरा कॉन्सेप्ट हमने समझा, इसको क्रिस्टल क्लियर करने के लिए let us look at refraction through a glass slab. मान लो एक ग्लास स्लैब है, ठीक है, अब हम देखेंगे कि जब एक रे ऑफ लाइट उस ग्लास स्लैब में एंटर करता है तो उसके साथ क्या होता है, एक इंसिडेंट रे फॉल करता है, उस पर Refraction अंडरगो करता है। क्यों? क्योंकि ये एयर से ग्लास एंटर कर रहा है। एयर और ग्लास में से एयर रेयरर मीडियम है, ग्लास डेंसर मीडियम है, क्योंकि ग्लास का Refractive Index एयर से ज़्यादा है। ठीक है, तो क्या होगा, जो रे है it will bend towards the normal. देखो वैसा ही हो रहा है, नॉर्मल के करीब आ रहा है ये, ठीक है। उसके बाद ये अगेन स्ट्रेट लाइन में जा रहा है। जैसे ही ये ग्लास स्लैब के दूसरे एंड पे चला गया तो फिर से क्या हो रहा है, चेंज इन मीडियम। अब ये ग्लास से एयर जा रहा है, मतलब डेंसर टू रेयरर जा रहा है, तो क्या होगा यहाँ पर, it will bend away from the normal. तो देखो वैसा ही हुआ, नॉर्मल से दूर चला गया। और ये जो रे अभी निकला, इस रे को हम क्या कहते हैं, इमरजेंट रे। ठीक है, तो जो रे घुसा था that was incident ray, उसके बाद अंदर जो रे था that was refracted ray. अब रिफ्रैक्टेड रे जब वापस इसमें से निकला तो इस रे का हमने एक अलग नाम दे दिया, that is emergent ray, क्योंकि ये this is the ray which finally emerges out of the glass slab. ठीक है, यहाँ पर हम एक इंटरेस्टिंग चीज नोटिस करते हैं कि अगर ये ग्लास स्लैब यहाँ पे नहीं रहा होता तो मेरा इंसिडेंट रे जो है वो जैसा था, जैसा जा रहा था वैसे ही जा रहा होता, राइट। बट इस ग्लास स्लैब के होने से हमने क्या एक्सपीरियंस किया, एक लैटरल शिफ्ट एक्सपीरियंस किया। देखो जैसे इंसिडेंट रे जाता और जैसे इमरजेंट रे निकला, इन दोनों के बीच में एक शिफ्ट है जिसे कहा जाता है लैटरल शिफ्ट। तो बच्चों अब जब हमने Refraction का कॉन्सेप्ट समझ लिया है तो एक और बार समझने की कोशिश करें कि जब हम पेंसिल को एक ग्लास के अंदर जिसमें पानी है उसमें डाल देते हैं तो वो हमें टेढ़ा क्यों दिखता है या फिर वो हमें ब्रोकन जैसा क्यों दिखता है। ठीक है, चलो अब इसको समझने की कोशिश करते हैं। अब देखो मान लो ये हमारा पेंसिल है ए बी, ठीक है। अब हो क्या रहा है कि जब हम उस पेंसिल को देख रहे हैं, हम उस पेंसिल को देख क्यों पा रहे हैं? क्योंकि उस पेंसिल में से जो रेज निकल के आ रहे हैं वो हमारी आँखों तक पहुँच रहे हैं, जिसके वजह से हम उसे देख पा रहे हैं। ठीक है, बहुत सही बात है। बट हो क्या रहा है, अब जब वो रेज हमारी आँखों तक आ रहे हैं तो उस दौरान उनका मीडियम चेंज हो रहा है, राइट? क्योंकि वो रेज निकल तो रही है पेंसिल में से जो कि पानी के अंदर है, तो पहले वो रेज वाटर में है, उसके बाद वो एयर में आ रही है, यानी कि वाटर डेंसर मीडियम है, एयर रेयरर मीडियम है, तो डेंसर टू रेयरर मीडियम आ रहे हैं, जिसकी वजह से ये नॉर्मल से अवे बेंड हो जा रहे हैं। ठीक है, तो ये बेंट रेज हमारी आँखों तक पहुँच रहे हैं। अब हमारे लाइन ऑफ साइट में ये जो रे हमें मिला है, अगर हम इसी को ही पीछे एक्स्ट्रापोलेट करें तो हमें ऐसा लग रहा है कि ये किस पॉइंट से आया होगा, पॉइंट से आया होगा। ठीक है, तो इस वजह से हालाँकि एक्चुअल पेंसिल ए बी है, बट हमें क्या दिखता है, हमें वो बी दिखता है, right? And that is why the pencil appears to be broken. अब देखो ये जो जो हमें दिखता है ना, वो एक्चुअली जो पानी के अंदर वाला पेंसिल का जो पार्ट होता है ना, एक्चुअली उसकी जितनी लेंथ होती है हमें वो उससे छोटी भी दिखती है, और वो भी इसी वजह से है क्योंकि जो रेज हमारी आँखों में पहुँचती है वो रेज एक्चुअली बेंट होके आई है because of change in medium. But जब हम उसे देख रहे हैं, हम अपनी लाइन ऑफ साइट पे देख रहे हैं, तो हम उसी रे के अलोंग उसे देखने की कोशिश कर रहे हैं दूसरी तरफ। तो जो हमें दिख रहा है उधर एक्चुअली कुछ है नहीं, उधर एक्चुअली पेंसिल नहीं है, but it is just the magic of refraction. तो बच्चों Spherical Mirrors के बाद अब बारी है लेंसेज की। लेंस क्या होता है? लेंस वर्ड हमने आमतौर पे कहाँ सुना है? बहुत से लोग कहते हैं ना कि यार मुझे ना चश्मा पहनना अच्छा नहीं लगता तो मैंने लेंस लगवा लिया है आँखों में। सो what is lens? तो लेंस बेसिकली एक ट्रांसपेरेंट ऑप्टिकल ऑब्जेक्ट होता है जो दो सरफेसेस से बाउंड होता है, जिसके दो सरफेसेस होते हैं। ठीक है, अब इन दोनों सरफेसेस में से एक सरफेस कम से कम स्फेरिकल सरफेस होता है। ठीक है, तो कई तरह के हो सकते हैं इसके कॉम्बिनेशन। लेट्स से एक सरफेस कॉन्केव है, दूसरा सरफेस प्लेन है, एक सरफेस कॉन्केव है, दूसरा भी कॉन्केव है, एक कॉन्वेक्स है, दूसरा भी कॉन्वेक्स है। इस तरह से कई सारे कॉम्बिनेशंस पॉसिबल होते हैं लेंसेज के। ठीक है, लेंस प्राइमरीली दो तरह के होते हैं, simple lenses and compound lenses. Simple lenses क्या होते हैं? सिंपल लेंसेज वो होते हैं जो single piece of transparent material से बने होते हैं। ठीक है, अब देखो सिंपल लेंसेज के अंदर भी जैसे कि मैंने बताया इसमें दो सरफेसेस होते हैं। हो सकता है प्लेनो कॉन्वेक्स लेंस हो जिसका एक सरफेस प्लेन है, दूसरा सरफेस कॉन्वेक्स है। प्लेनो कॉन्केव हो सकता है, कॉन्वेक्सो कॉन्केव हो सकता है जिसका एक कॉन्वेक्स है एक कॉन्केव है, कॉन्केवो कॉन्वेक्स हो सकता है जिसका एक कॉन्केव है दूसरा कॉन्वेक्स है। तो इस तरीके से कई सारे you know options या फिर कॉम्बिनेशंस पॉसिबल हैं। ठीक है, दूसरी तरफ सेकेंड टाइप ऑफ लेंसेज होते हैं कंपाउंड लेंसेज, जो बनते हैं by combination of many simple lenses. जैसे कि जो हमारे जो डीएसएलआर कैमराज होते हैं, कैमराज के अंदर जो लेंसेज होते हैं they are not simple lenses, they are compound lenses. तो फिलहाल हमारी जो स्टडी रहेगी this will be around simple lenses. यहाँ पर हम बेसिक चीज़ें सीखेंगे लेंस के बारे में कि लेंस में इमेज फॉर्मेशन कैसे होता है। तो बच्चों यहाँ पर जब हम लेंस का डिस्कशन कर रहे हैं, अभी फिलहाल we are assuming a biconvex lens जो इस तरह का दिखता है, दोनों कॉन्वेक्स सरफेसेस हैं, ठीक है। अब इसके हेल्प से Terminologies समझते हैं। पहला टर्मिनोलॉजी है optical centre. Optical centre of a lens क्या होता है? इस लेंस का ये जो सरफेस है इसका जो सेंटर पॉइंट होता है। जैसे हमारे Spherical Mirror के केस में पोल होता था, राइट, तो वहाँ पे पोल हम कहते थे क्योंकि वहाँ एक ही रिफ्लेक्टिंग सरफेस होता था। यहाँ पे दो सरफेसेस है तो इसीलिए इनके बीच वाले पॉइंट को हम ऑप्टिकल सेंटर कहते हैं, ठीक है। नेक्स्ट है प्रिंसिपल एक्सिस। यहाँ पे भी इसका वही मतलब होता है, जो भी हमारे दो स्फेरिकल सरफेसेस हैं इनके ऑप्टिकल सेंटर से पास होने वाला जो लाइन है that is called the principal axis. Centre of curvature यहाँ पर भी है। सेंटर ऑफ कर्वेचर क्या है? उस स्फीयर का सेंटर है जिस स्फीयर का पार्ट है ये कॉन्वेक्स सरफेसेस, राइट। यहाँ पर ये जो कॉन्वेक्स लेंस जो बना है, कैसे बना है बताओ, कैसे बना है? दो Convex Mirror के तरह ही तो हैं ये दोनों सरफेसेस। तो इन ये जिन स्फीयर का पार्ट है उसका जो सेंटर है that is the centre of curvature, उनका जो रेडियस है that is the radius of curvature, ठीक है। बस यहाँ पर ये हो जाएगा ऑब्वियसली कि ये वाले सरफेस का भी एक सेंटर ऑफ कर्वेचर है, इस वाले सरफेस का भी एक सेंटर ऑफ कर्वेचर है। तो अभी फिलहाल हम उतने कॉम्प्लिकेशन में नहीं जाएंगे, अभी हम लोग चीज़ों को आसान तरीके से समझेंगे, ठीक है। तो बेसिकली जो भी हमने Spherical Mirror के केस में पढ़ी उसी का ही एक एक्सटेंशन है लेंसेज। तो बच्चों जैसा कि मैंने बताया कि लेंसेज कई तरह के हो सकते हैं, ठीक है, लेकिन अभी फिलहाल लेंसेज की बेसिक स्टडी के लिए हम यहाँ पे कंसिडर करेंगे only thin lenses. Thin lenses क्या होते हैं? आप बोलोगे जो पतले दिखते होंगे, जैसे कि ये लेंसेज पतले दिख रहे हैं, वो तो है, बट साइंस के टर्म्स में कैसे डिफाइन करते हैं हम थिन लेंस को? तो बेसिकली कोई भी लेंस का एक एपर्चर होता है, ठीक है। एपर्चर क्या होता है? जो लेंस के जो कर्व्ड सरफेसेस है उनका जो इफेक्टिव डायमीटर होता है that is called the aperture of the lens, ठीक है। तो अगर मैं कह रही हूँ कि कोई लेंस थिन है, इसका मतलब है उस लेंस का जो एपर्चर है वो काफ़ी कम है compare to the radius of curvature, तभी तो वो थिन है, तभी तो उसे थिन लेंस कहते हैं। ऑल्सो ऐसे लेंसेज में हम ये कहते हैं कि जो दो मेरे जो सरफेस है ना, उन दोनों सरफेसेस का जो सेंटर ऑफ कर्वेचर है that is equidistant from the optical centre. तो अभी फिलहाल हम ऐसे वाले थिन लेंसेज के बारे में ही डिस्कशन करेंगे, मतलब जिनका एपर्चर बहुत कम है रेडियस ऑफ कर्वेचर के मुकाबले और जिनके दोनों सेंटर ऑफ कर्वेचर जो है वो ऑप्टिकल सेंटर से बराबर डिस्टेंस पे है। तो हमने एक स्पेसिफिक टाइप ऑफ लेंस को ही क्यों चुन लिया? ताकि कॉम्प्लिकेशन कम हो, क्योंकि अभी शुरुआत हो रही है हमारे लेंसेज की स्टडी की, तो पहले बेसिक्स को मजबूत करते हैं, बाद में हायर क्लासेस में और कॉम्प्लिकेटेड सिनेरियोज देखेंगे। अब बात करेंगे प्रिंसिपल फोकस की इन केस ऑफ लेंसेज, ठीक है।
प्रिंसिपल फोकस क्या होता है? वही होता है, कॉन्सेप्ट वही होता है जो Spherical Mirrors के केस में होता था। अब Spherical Mirror में हम Reflection की बात करते थे, यहाँ लेंसेज में हम Refraction की बात करेंगे, ठीक है, क्योंकि लेंसेज जो है वो एक ऑप्टिकल ऑब्जेक्ट है, ग्लास का बना हुआ है, तो चेंज इन मीडियम होता है यहाँ पे। ओके ठीक है भाई। तो अब देखो क्या होता था मिरर के केस में, क्या होता था मिरर के केस में फोकस या प्रिंसिपल फोकस वो वाला पॉइंट होता था जहां पर पैरेलल रेज Reflection के बाद मीट करते थे या मीट करने को अपीयर करते थे, ठीक है। उसी तरह लेंसेज में भी होता है। अगर देखो हम एक कॉन्वेक्स लेंस की बात करें, ठीक है, कॉन्वेक्स लेंस मतलब बाई कॉन्वेक्स लेंस जिसके दोनों कॉन्वेक्स सरफेसेस हैं, ठीक है। कॉन्वेक्स लेंस की बात करें तो यहाँ पे हम देखते हैं कि जब रेज ऑफ लाइट पैरेलली इस पे फॉल करते हैं, Refraction के बाद ये एक पॉइंट पे मीट करते हैं, तो वो पॉइंट होता है हमारा प्रिंसिपल फोकस। यहाँ पर एक खास बात ये है कि लेंसेज के केस में हमारे दो प्रिंसिपल फोकस होते हैं, क्योंकि दो स्फेरिकल सरफेसेस है ना, तो इसका भी एक फोकस होगा, इसका भी एक फोकस होगा, तो इसे हम कहते हैं फोकाई। प्लूरल में फोकस को कहा जाता है फोकाई या फोसाई। तो प्रिंसिपल फोकाई दो होते हैं, F1 और F2। तो अगर मैं कॉन्वेक्स लेंस की बात करूं तो हम देखते हैं कि ये कहाँ पे मीट करते हैं सारे पॉइंट्स, सारे रेज आफ्टर Refraction F2 पे, ठीक है। वही अगर मैं कॉनकेव लेंस की बात करूं तो देखो कॉनकेव लेंस में क्या हो रहा है, दोनों मेरा कैसा है, कॉनकेव सरफेसेस हैं, राइट। तो ये जो कॉनकेव लेंस होता है इनके केस में क्या होता है, जैसे ही पैरेलल रेज आई Refraction के बाद ये सारे स्प्रेड आउट हो गई, डाइवर्ज कर गई, ठीक है। तो डाइवर्ज कर गई, इसका मतलब F2 पे मीट होने का तो कोई सीन ही नहीं है, बट अगर इसे पीछे की तरफ लेके जाए डॉटेड लाइन से तो they appear to meet at F1। तो इसीलिए इस पर्टिकुलर कॉनकेव लेंस के लिए F1 is the focus जहां पर वो मीट कर रहा है, ठीक है, ओके। तो इससे क्या पता चला बच्चों, ये भी पता चला जो कॉन्वेक्स लेंस जो है that is converging lens और कॉनकेव लेंस जो है that is diverging lens. So this is completely opposite to that of spherical mirror. Spherical mirror के केस में Concave Mirror कन्वर्जिंग था और Convex Mirror डाइवर्जिंग था। लेंस के केस में Concave mirror Concave lens diverging है और कॉन्वेक्स लेंस कन्वर्जिंग है। Now this is super duper important, इसीलिए इस तरह की चीजों को कभी भी रटना नहीं है, रटोगे तो फंसोगे, इसीलिए इनको समझो। कॉनकेव लेंस, कॉन्वेक्स लेंस, इनकी पिक्चर जो है ना आपके दिमाग में बिल्कुल क्लियर होनी चाहिए। तो भाई अब इमेज फॉर्मेशन बाय लेंस अगर सीखना है तो इसके भी Rules देखने पड़ेंगे। तो यहाँ पर भी हम चार Rules की बात करेंगे, ठीक उसी तरीके से जैसे हमने Spherical Mirrors के केस में बात करी थी, ठीक है। तो पहला रूल क्या कहता है कि अगर एक रे ऑफ लाइट है जो प्रिंसिपल एक्सिस के पैरेलल जा रहा है, वो Refraction के बाद प्रिंसिपल फोकस से पास करेगा। तो अगर हम कॉन्वेक्स लेंस की बात कर रहे हैं तो हम क्या नोटिस करते हैं कि ऐसा एक पैरेलल रे ऑफ लाइट जो प्रिंसिपल एक्सिस के पैरेलल है, आफ्टर Refraction ये F2 से पास करता है। F2 से पास क्यों करता है? क्योंकि कॉन्वेक्स लेंस कन्वर्जिंग होता है तो ये इसे F2 की तरफ खींच लाता है, ठीक है।
लेकिन यही अगर कॉनकेव लेंस की बात करूँ तो कॉनकेव लेंस के केस में क्या होगा कि ये रे ऑफ लाइट जो पैरेलल जा रही थी Refraction के बाद ये स्प्रेड आउट हो जाएगी, राइट। तो ये बेसिकली F2 से दूर चली जा रही है। बट इसे अगर हम डॉटेड लाइन से पीछे की तरफ मीट करवाएं so they appear to pass through F1। तो इसका मतलब दोनों ही केस में ये स्टेटमेंट तो ट्रू है कि अगर ray of light principal axis के पैरेलल जा रही है तो Refraction के बाद ये प्रिंसिपल फोकस से पास करेगी। कॉन्वेक्स लेंस के लिए F2 से पास करेगी, कॉनकेव लेंस के लिए F1 से पास करेगी। रूल नंबर टू ये कहता है कि अगर कोई ray of light principal focus से पास कर रहा है तो Refraction के बाद it will go parallel to the principal axis. Convex lens के लिए वेरी वेरी सिंपल, देखो हमें दिख रहा है कि जो रे ऑफ लाइट है वो F1 से पास कर रहा है, Refraction के बाद it is going parallel to the principal axis. तो कॉनकेव लेंस के लिए क्या हो रहा है, देखो यहाँ पर ये एक्चुअली F2 से पास नहीं कर रहा है, but it is appearing as if it is passing through F2, ठीक है। तो Refraction के बाद it is also going parallel to the principal axis, ठीक है। तो आप नोटिस करोगे कि यहाँ पर कॉनकेव लेंस वाले डायग्राम्स में कई बार डॉटेड लाइन्स है, तो उस डॉटेड लाइन शो कि भाई वो रियली वैसा नहीं हो रहा है, but virtually it is appearing as if ये वहां से पास हो रहा है। रूल नंबर थ्री, अगर कोई ray of light optical centre से पास हो तो Refraction के बाद ये उसी रूट पे आगे चला जाता है, मतलब वो डिविएट नहीं करता है इधर उधर। तो बच्चों जिस तरीके से हमने इमेज फॉर्मेशन देखा था in case of spherical mirrors, उसी तरीके से अब हम इमेज फॉर्मेशन देखेंगे in case of spherical lenses. तो हम शुरुआत करेंगे विथ कॉन्वेक्स लेंस, ठीक है। कॉन्वेक्स लेंस का आप देखोगे बिहेवियर काफी सिमिलर होगा टू Concave Mirror, क्योंकि दोनों ही कन्वर्जिंग होते हैं, ठीक है ना। तो सबसे पहले देखेंगे scenario number one, when the object is at infinity. Object infinity पे होता है तो हम क्या एज्यूम करते हैं, let us से ये मेरा कॉन्वेक्स लेंस है, ये ऑप्टिकल सेंटर है, let us say this is F one, this is two F one, similarly इधर let us say this is F two and this is two F two, ठीक है। अब चूंकि ऑब्जेक्ट इन्फिनिटी पे है तो हम एज्यूम करते हैं कि उस ऑब्जेक्ट से जो है ऐसे पैरेलल रेज इंसिडेंट हो रहे हैं। एरो देना नहीं भूलना है कभी भी रे डायग्राम में, वेरी इंपॉर्टेंट। अब ये किस तरह का लेंस है, ये कन्वर्जिंग लेंस है। तो क्या होता है, ये जो रेज हैं ये सारे rays, any ray which goes parallel to principal axis after refraction passes through the principal focus. तो इसीलिए देखो F2 से पास किया, अब ये भी पैरेलल जा रहा है तो ये भी Refraction के बाद F2 से पास करेगा, ये भी पैरेलल जा रहा है तो Refraction के बाद F2 से पास करेगा, ये भी पैरेलल जा रहा है तो F2 से पास करेगा, correct. So just put arrows on all of these. तो हम क्या देख रहे हैं कि सारे के सारे रिफ्रैक्टेड रेज जो हैं ये F2 से पास कर रहे हैं, which means कि हमारा जो इमेज है वो कहाँ पे बनेगा, हमारा इमेज बनेगा F2 पर।
क्लियर हो गया? तो चलो अब देखते हैं scenario number two, when the object is beyond two F one. ठीक है, मतलब अगर let us say this is two F one, यहाँ पे अगर एफ वन है, जैसा कि मैंने बताया राइट, लेंस के केस में दो प्रिंसिपल फोसाई होते हैं, तो इसीलिए दो रेडियाई ऑफ कर्वेचर भी तो होंगे, है ना। तो let us से ये हमारा सेटअप है और अब क्वेश्चन कह रहा है कि जो ऑब्जेक्ट है वो टू एफ वन के बियॉन्ड है, तो let us say this is our object. ठीक है, तो वही सेम रूल्स फॉलो होंगे जो भी इमेज फॉर्मेशन के रूल्स हैं कि अगर एक रे है जो पैरेलल टू प्रिंसिपल एक्सिस जा रहा है तो Refraction के बाद it will pass through principal focus which is F two in this case. ठीक है, ओके। अगर कोई ऐसा रे है जो एफ वन से पास हो रहा है और फिर लेंस पे इंसिडेंट हो रहा है, तो वो क्या होगा उसके साथ? उसके साथ कुछ ऐसा होगा कि Refraction के बाद it will go parallel to the principal axis. क्या ये दोनों रे कहीं पे मीट कर रहे हैं? बिल्कुल मीट कर रहे हैं, और यहाँ पे बन जाएगा हमारा इमेज। ठीक है, तो ऑब्जेक्ट यहाँ था तो इमेज यहाँ बन गया, राइट। तो इस केस में मेरा इमेज कहाँ पे बना? देखो इमेज बना between F two and two F two. किस तरीके का इमेज बना? रियल इन्वर्टेड इमेज बना। रियल क्यों? क्योंकि ये जो रेज है ना, जो रिफ्रैक्टेड रेज हैं वो एक्चुअली मीट कर रही हैं इस पॉइंट पर, तो इसीलिए रियल इमेज इन्वर्टेड साफ साफ दिख रहा है कि भाई इन्वर्टेड इमेज बना हुआ है। So that's why real and inverted image. तो चलो बच्चों अब देखते हैं सिनेरियो नंबर थ्री, जब हम कह रहे हैं कि the object is at two F one, ये एग्जैक्टली टू एफ वन पे है। So let's say this is two F one, this is two F two, तो obviously this becomes F two and this becomes F one. अभी हम कह रहे हैं कि ऑब्जेक्ट हमारा एग्जैक्टली टू एफ वन पे है, तो ये हमारा ऑब्जेक्ट है। तो हम अपना वही रूल लगाएंगे कि अगर एक ray parallel to principal axis fall करेगा तो Refraction के बाद it will pass through the principal focus, इस तरीके से। ठीक है, ठीक है। अगर कोई ray of light let's say optical centre से पास होता है तो क्या होगा? Refraction के बाद it will go undisturbed. ठीक है, इस तरीके से। Arrows are very very important बच्चों, बार बार बता रही हूँ। तो अब ये दोनों रिफ्रैक्टेड रेज कहाँ पे मीट कर रही हैं? इस पॉइंट पे। तो यानी कि जो मेरा इमेज बनेगा तो वो यहाँ पे बनेगा, राइट। वो जो ग्रीन कलर का बना है वो इमेज है। तो यानी कि जब ऑब्जेक्ट टू एफ वन पे था तो मेरा इमेज कहाँ पे बना?
इमेज मेरा बना टू एफ टू में, यानी कि अगर टू एफ वन पे था तो इधर टू एफ टू पे मेरा इमेज बन गया। कैसा इमेज बना, साफ साफ दिख रहा है, रियल इमेज बना है, इन्वर्टेड इमेज बना है। इनफैक्ट इमेज का जो साइज है that is same size as that of the object. अब आई होप आप थोड़ा थोड़ा रिलेट कर पा रहे हो कि how is the image formation similar to concave mirror. वहाँ पर भी ऐसा होता था, जब सेंटर ऑफ कर्वेचर पे ऑब्जेक्ट होता था तो इमेज भी सेंटर ऑफ कर्वेचर पे बन, बनता था, real inverted same size as that of the object बनता था, राइट। तो वैसा ही कुछ यहाँ भी हो रहा है। तो चलो अब देखते हैं सिनेरियो नंबर फोर, जब object is between two F one and F one, ठीक है। तो अब let us से कि ऑब्जेक्ट हमारा एफ वन और टू एफ वन के बीच में है, एक कोई रे है जो पैरेलल जा रही है टू द प्रिंसिपल एक्सिस, तो क्या होगा, Refraction के बाद it will pass through the principal focus, इस तरीके से, ठीक है। दूसरी तरफ let us suppose कि एक दूसरा रे है जो ऑप्टिकल सेंटर के थ्रू पास हो रहा है। अब चूंकि ऑप्टिकल सेंटर के थ्रू पास हो रहा है तो क्या होगा, इट विल गो अनडिस्टर्ब्ड, वो वैसे ही चला जाएगा। तो ये दोनों पॉइंट कहाँ पे मीट कर रहे हैं, अगर हम देखें तो ये लोग यहाँ पे मीट कर रहे हैं, तो यहाँ पे मीट कर रहे हैं विच मीन्स यहाँ पे बन रहा है हमारा इमेज। तो इमेज कहाँ पे बन रहा है, बियॉन्ड टू एफ टू। तो इस सिचुएशन में हमारा इमेज बन रहा है बियॉन्ड टू एफ टू। कैसा इमेज बन रहा है, रियल, इन्वर्टेड और एनलार्ज्ड इमेज बन रहा है। तो आ पहुंचे हैं हम फिफ्थ सिचुएशन पे, जब हमारा ऑब्जेक्ट कहाँ पर है, हमारा ऑब्जेक्ट एट फोकस पे है, ठीक है। तो मतलब अगर ये मेरा एफ वन है और ये मेरा टू एफ वन है तो मेरा ऑब्जेक्ट एग्जैक्टली यहाँ पर है, ठीक है। So this is our object, ठीक है। एज्यूम इधर एफ टू है और ये टू एफ टू है, ठीक है। तो रे डायग्राम कैसा होगा, ये गया parallel to principal axis, after refraction it will pass through the principal focus, ठीक है। दूसरा रे, दूसरे रे के साथ क्या होगा, let us से कि दूसरा रे जो है ये गया हमारा ऑप्टिकल सेंटर से, और ऑप्टिकल सेंटर से होते हुए it will just go straight without getting deviated. तो देखो यहाँ पे क्या हो रहा है, ये जो दोनों रेज है ना they are going parallel, which means कि ये कहाँ पे मीट करेंगे, फिलहाल तो कहीं नियर फ्यूचर में मीट करते हुए नहीं दिख रहे हैं। So we will assume that they will meet at infinity. तो इसका मतलब इस पर्टिकुलर सिचुएशन में जब ऑब्जेक्ट फोकस पे है तो हमारा इमेज कहाँ पे बन रहा है, image is being formed at infinity.
ठीक, okay. Sixth and final scenario when the object is between optical centre and focus. तो ऑब्जेक्ट को धीरे धीरे हम पास ला रहे हैं, ठीक है। तो ऑब्जेक्ट को ऑप्टिकल सेंटर और फोकस के बीच में यहाँ पे है हमारा ऑब्जेक्ट, ठीक है। तो ऐसे केस में क्या हो जाएगा, parallel to principal axis, refraction के बाद पास हुआ फोकस से, ठीक है। दूसरा वाला passing through optical centre as it is चला गया। यहाँ पे देखो ये पैरेलल भी नहीं जा रहे हैं, ये एक दूसरे से दूर जाते जा रहे हैं, यानी कि आगे चल के कहीं मिलने का तो कोई सीन ही नहीं है। बट भले ही अगर हम इन्हें पीछे इस तरीके से एक्स्ट्रापोलेट कर दें, so they may appear to meet at a point like this, but इस केस में क्या हो रहा है, ये रियली में मीट नहीं कर रहे हैं। तो यानी कि ऐसे केस में जो इमेज बन रहा है that is virtual, और कैसा बन रहा है, the image is erect, और कैसा बन रहा है, the image is also enlarged, और इमेज कहाँ पे बन रहा है, the image is formed beyond two F one, ठीक है, क्लियर है। तो बच्चों अभी तक जितने रे डायग्राम्स हमने बनाए लेंसेज के लिए, उसी के ऊपर बेस करके ये हमारा जिस्ट है, ये हमारा समरी है कि ऑब्जेक्ट का लोकेशन जैसे जैसे इन्फिनिटी से beyond two F one, at two F one, between two F one and F one, at F one and between optical centre and F one आता है, जैसे जैसे ऑब्जेक्ट पास आते जाता है वैसे वैसे जो इमेज का लोकेशन है वो क्या होता है, एफ टू से एफ टू और टू एफ टू के बीच में चला जाता है, फिर टू एफ टू, फिर टू एफ टू के भी बियॉन्ड, फिर इन्फिनिटी ही चला जाता है। और फिर फाइनली क्या होता है, जब ऑब्जेक्ट बहुत ज़्यादा पास आ जाता है तो क्या होता है, image is formed on the same side as the object, ठीक है। नेचर ऑफ इमेज भी हम देखते हैं सभी सिनेरियोज में रियल एंड इन्वर्टेड होते हैं, लेकिन जब इमेज ऑब्जेक्ट की साइड में ही बन जाते हैं तो वर्चुअल और इरेक्ट इमेज बनता है। जैसे जैसे ऑब्जेक्ट को हम करीब लाते रहते हैं जो इमेज का साइज है वो धीरे धीरे बढ़ता है। जैसे देखो डिमिनिश्ड से धीरे धीरे सेम साइज हुआ, फिर धीरे धीरे एनलार्ज्ड होने लग गया, ठीक है। तो ये हमारा ओवरऑल समरी। तो चलो बच्चों, कॉन्वेक्स लेंस का रे डायग्राम तो अब चुटकियों में हमसे बन जाएगा, लेकिन कॉन्केव लेंस का क्या? जब कॉन्वेक्स का सीख गए हैं तो कॉन्केव का भी सीख जाएंगे, है ना, कुछ रॉकेट साइंस तो है नहीं। तो कॉन्केव लेंस में क्या होता है, सबसे पहले तो ये बताओ कॉन्केव लेंस का बेसिक फीचर क्या होता है, ये डाइवर्जिंग लेंस होता है, राइट। इस बात को याद रखना है, ठीक है। अब देखो हम यहाँ पे दो ही सिनेरियो देखेंगे। पहला सिनेरियो देखेंगे जब ऑब्जेक्ट हमारा इन्फिनिटी पे है। ऑब्जेक्ट इन्फिनिटी पे होता है तो क्या होता है, हम एज्यूम करते हैं कि भाई जो भी रेज आ रही हैं वो पैरेलल आ रही हैं, ठीक है, क्योंकि ऑब्जेक्ट हमें दिख तो रहा नहीं कि भाई कहाँ पे है। सो let us से ये हमारा कॉन्केव लेंस है, let's say this is two F one, let's say this is F one, let's say this is F two and this is two F two.
ठीक है। लेकिन भाई ना तो एफ वन पे है ना तो टू एफ वन पे है, ऑब्जेक्ट तो है इन्फिनिटी पे। तो लेट्स से कि ऑब्जेक्ट से कुछ इस तरह से पैरेलल रेज आ रही हैं लेंस पे। किस तरह का लेंस है? Diverging lens. तो ये क्या करेगा? Refraction के बाद इनको एक दूसरे से दूर भेज देगा, डाइवर्ज कर देगा, स्कैटर कर देगा, ठीक है। तो मतलब इनका आगे जाके कहीं मिलने की पॉसिबिलिटी है? बिल्कुल भी नहीं है यार, ये तो एक दूसरे से दूर जा रहे हैं, राइट। लेकिन वर्चुअली, मतलब अगर हम ये एज्यूम करें कि भाई पीछे इसको ना डॉटेड लाइन से ज्वाइन कर देते हैं, पीछे इसको भी डॉटेड लाइन से ले जाते हैं, तो हम ये एज्यूम कर सकते हैं कि भाई they appear to meet at F one. तो इस एफ वन पर they are appearing to meet, यानी कि इस केस में कैसा इमेज बनेगा? ऑब्वियसली वर्चुअल इमेज बनेगा, क्योंकि रियल में तो ये रेज मीट कर नहीं रहे हैं। वर्चुअल इमेज बनेगा, कहाँ पे बनेगा? एट एफ वन पे बनेगा। क्लियर हो गया? सुपर। अब देखते हैं सिचुएशन नंबर टू, जब हम कह रहे हैं कि object is between optical centre and infinity, कि भाई इन्फिनिटी पे तो नहीं है, ऑप्टिकल सेंटर और इन्फिनिटी के बीच में कहीं पर भी है। सो let us से कि हमारा ऑब्जेक्ट कहीं भी, कहीं भी मान लो आप, लेट्स से कि ऑब्जेक्ट यहाँ पे है, ठीक है, ये मेरा ऑब्जेक्ट है, okay. Let's say this is two F one, this is F one, this is F two and this is two F two, ठीक है। तो इसका बनाएंगे रे डायग्राम, बहुत आसान है। लेट्स से एक रे जो है प्रिंसिपल एक्सिस के पैरेलल गया, कॉनकेव लेंस से भैया डाइवर्ज ही करेगा, तो कर दिया डाइवर्ज इस तरीके से, ठीक है। अब मान लो जो दूसरा रे गया ना वो ऑप्टिकल सेंटर से पार हुआ। अब ऑप्टिकल सेंटर से पार होने पे क्या होता है, वो अनडिस्टर्ब चला जाता है। देखो मैं फ्री हैंड डायग्राम बना रही हूँ तो लाइन स्ट्रेट नहीं बन रही है, बट आप कॉन्सेप्ट पे फोकस करो, ठीक है। अब देखो ये रिफ्रैक्टेड रे और ये रिफ्रैक्टेड रे कभी मिलेंगे रियलिटी में? नहीं मिलेंगे, क्योंकि एक दूसरे से दूर जा रहे हैं। लेकिन वर्चुअली तो भाई मिल ही सकते हैं। इसको अगर पीछे हम एक्स्ट्रापोलेट करें तो देखो इस वाले पॉइंट पर ये मिल रहे हैं, तो इस वाले पॉइंट पर ये वर्चुअली मिलते हुए दिख रहे हैं, ठीक है। तो यानी कि ये जो है ये हमारा क्या बन गया, ये बन गया इमेज। कैसा इमेज बना? साफ साफ दिख रहा है कि इरेक्ट इमेज बना है भाई, हाँ बिल्कुल इरेक्ट इमेज बना है। वर्चुअल इमेज बना है क्योंकि रियलिटी में तो ये लाइंस मीट नहीं की, हमने इसको मीट करवाई, अपीयर करवाया मीट करते हुए, तो इसीलिए वर्चुअल इमेज बना। डिमिनिश्ड इमेज बना, देखो ऑब्जेक्ट का साइज देखो और उसके मुकाबले इमेज का साइज देखो, काफ़ी छोटा है, ऑब्जेक्ट इतना बड़ा था, है ना, और इमेज देखो कितना छोटू सा है, तो ऑब्वियसली डिमिनिश्ड इमेज है, ठीक है। तो ये सारे, और इमेज की पोजीशन कहाँ पे है, between optical centre and F one, ये इमेज की पोजीशन है। तो भाई कॉनकेव लेंस के इमेज फॉर्मेशन की समरी ये रही। जब हमारा ऑब्जेक्ट इन्फिनिटी पे है तो इमेज बना एफ टू पर, किस तरह का इमेज बना, वर्चुअल एंड इरेक्ट। कैसा साइज वाइज कैसा बना, हाईली डिमिनिश्ड। ऑब्जेक्ट जब इन्फिनिटी पे था तो इमेज तो बिल्कुल पॉइंट के जैसा दिखा हमें फोकस पे बनता हुआ, ठीक है।
जब हमारा ऑब्जेक्ट थोड़ा पास आया, इन्फिनिटी और ऑप्टिकल सेंटर के बीच में कहीं तो आया, तब क्या हुआ, जो इमेज बना वो between F one and optical centre बना, जैसा कि हमने देखा। बट यहाँ भी वर्चुअल एंड इरेक्ट ही बना, क्योंकि रियलिटी में तो रिफ्रैक्टेड रेज मीट ही नहीं कर रहे थे। और यहाँ पे भी इमेज का साइज डिमिनिश्ड ही बना, हाईली डिमिनिश्ड तो नहीं बना। जैसे जब जब ऑब्जेक्ट इन्फिनिटी पे था तब तो हमें इमेज एक पॉइंट की तरह बनता हुआ दिखा, बट जब ऑब्जेक्ट इन्फिनिटी के करीब आ गया, मतलब बिटवीन ऑप्टिकल सेंटर और इन्फिनिटी था, तब हमें क्या दिखा, इमेज का साइज छोटा भले ही था बट पॉइंट के जैसा नहीं था। तो इसीलिए एक जगह हाईली डिमिनिश्ड और दूसरी जगह सिर्फ डिमिनिश्ड लिखा है। तो चलो बच्चों अब देखते हैं लेंस के केस में कौन से Sign convention हमें याद रखने होते हैं। लॉजिक वही रहेगा। देखो अगर हम एक कॉन्वेक्स लेंस की बात करते हैं तो इसका Focal Length यानी कि एफ पॉजिटिव होगा या नेगेटिव होगा, आप बताओ। डायग्राम याद करो, कॉन्वेक्स लेंस रेज आती हैं तो वो एक्चुअली मीट करती हैं इस पॉइंट पर, फोकस पे। कौन से फोकस पे मीट करती है, एफ टू पे। एफ टू किधर लाई करता है, ऑप्टिकल सेंटर के राइट साइड में। राइट साइड के सारे डिस्टेंसेस पॉजिटिव होते हैं, तो इसीलिए कॉन्वेक्स लेंस का focal length is positive. Concave lens के केस में जस्ट उल्टा होता है। कॉनकेव लेंस के केस में क्या होता है, जो रेज पैरेलल जाती है वो स्प्रेड आउट हो जाती है, so they appear to meet at F one, और एफ वन लेफ्ट साइड में होता है ऑप्टिकल सेंटर के, लेफ्ट साइड के सारे डिस्टेंसेस नेगेटिव होते हैं, तो कॉनकेव लेंस के केस में एफ इज नेगेटिव. तो याद रहेगा इस लॉजिक के साथ, सुपर्ब। इसके अलावा एज यूजुअल वही सेम रूल कि भाई लेंस के लेफ्ट के तरफ के सारे डिस्टेंसेस नेगेटिव, लेंस के राइट के तरफ के सारे डिस्टेंसेस पॉजिटिव, और ये रूल ट्रू है for both concave as well as convex lens. ठीक है, ओके। इसके अलावा वही सेम रूल कि जितने भी हाइट्स आप मेजर करोगे, जो प्रिंसिपल एक्सिस के ऊपर की तरफ है वो पॉजिटिव, जो प्रिंसिपल एक्सिस से नीचे की तरफ है वो नेगेटिव। तो यही हमारे सिंपल बेसिक रूल्स हैं और इन्हीं के हेल्प से देखो हम कितना धमाल मचाएंगे। अब भाई लेंस के न्यूमेरिकल्स में धमाल मचाने के लिए सबसे पहले पता होना चाहिए लेंस फॉर्मूला। एग्जैक्टली, तो लेंस फॉर्मूला क्या करता है, इमेज डिस्टेंस, ऑब्जेक्ट डिस्टेंस और Focal Length के बीच में रिलेशनशिप बताता है। And the relationship is one by V minus one by U is equal to one by F. Very very important बच्चों, याद रखना है कि चाहे हम Spherical Mirrors के केस में Mirror Equation की बात करें या लेंसेज के केस में लेंस फॉर्मूला की बात करें, ये फॉर्मूला आपको याद रखना है। बट इस फॉर्मूले में जब आप वैल्यूज पुट करोगे तो वहां पर Sign convention को याद रखना इज वेरी इंपॉर्टेंट. ठीक है, तो लेंस फॉर्मूला में v क्या है, इमेज का distance from optical centre, u क्या है, ऑब्जेक्ट का distance from optical centre, f क्या है, focal length of the lens. ठीक है, सबको याद रहेगा, ग्रेट।
अगला कॉन्सेप्ट आ गया magnification. Magnification of a lens क्या होता है कि भाई जो इमेज बना वो ऑब्जेक्ट के मुकाबले कितना बड़ा या कितना छोटा बना। मैग्निफिकेशन का कॉन्सेप्ट मिरर और लेंस के केस में एग्जैक्टली सिमिलर है। So magnification is height of the image by height of the object, या फिर इसे आप डिस्टेंसेस के टर्म्स में भी बता सकते हो कि भाई इमेज का डिस्टेंस बाई ऑब्जेक्ट का डिस्टेंस। अगर मैग्निफिकेशन की वैल्यू पॉजिटिव आई, इसका मतलब इमेज कैसा है, इरेक्ट। अगर ऑब्जेक्ट भी ऊपर की तरफ है तो इमेज भी ऊपर की तरफ है। अगर मैग्निफिकेशन की वैल्यू नेगेटिव आ गई, इसका मतलब इमेज कैसा है, इन्वर्टेड। अब the last छोटा सा कॉन्सेप्ट है power of a lens. Power क्या होता है? हिम्मत, कितना कैपेबिलिटी है, कितनी एबिलिटी है एक लेंस की, क्या करने की एबिलिटी। लेंस का काम ही क्या है, रेज को कन्वर्ज करना या डाइवर्ज करना। अगर कन्वर्जिंग लेंस है तो रेज को कन्वर्ज करेगा, अगर डाइवर्जिंग लेंस है तो रेज को डाइवर्ज करेगा। तो पावर ऑफ अ लेंस जो है ये बेसिकली यही मेजर करता है कि लेंस में कन्वर्ज या डाइवर्ज करने की कैपेबिलिटी कितनी है, कितना एबिलिटी है लेंस का। ठीक है, जब हम इसे मैथमेटिकली देखते हैं तो हम देखते हैं हम इसे कैसे निकालते हैं। देखो इसका लॉजिक कहाँ से आता है बेसिकली। तो ये जो रेज हमारे बेंड होते हैं ना, चाहे वो कन्वर्ज होने के लिए बेंड हो या डाइवर्ज होने के लिए बेंड हो, इनकी जो बेंडिंग की जो एंगल होती है ना, tan of that angle kind of gives you an idea of the power of the lens. Simple शब्दों में अगर देखा जाए तो पावर ऑफ अ लेंस जो है ये फोकल लेंथ से इनवर्सली रिलेटेड होता है। ठीक है, तो इसीलिए अगर मैं कॉन्वेक्स लेंस की बात करूं तो इसका पावर पॉजिटिव होगा या नेगेटिव, क्या होगा? कॉन्वेक्स लेंस के केस में जो फोकल लेंथ होता है वो पॉजिटिव होता है। ठीक है, तो वन बाई पॉजिटिव वैल्यू क्या होगा, पॉजिटिव ही होगा, तो इसीलिए power of a convex lens is positive. अगर बात करें कॉनकेव लेंस की तो वहां पे फोकल लेंथ उसका नेगेटिव होता है। अब वन बाई नेगेटिव वैल्यू क्या होगा, नेगेटिव, तो इसीलिए power of a concave lens is negative. Clear है? पावर की एक यूनिट होती है डायोप्टर, जिसे कैपिटल डी से डिनोट करते हैं। वन डायोप्टर बोले तो one by one metre focal length, that is one dioptre is equal to one metre inverse. ठीक है, सो सिंपल शब्दों में आपको इतना याद रखना है कि power is equal to one by focal length. ठीक है, तो बच्चों लेंस का सारी चीजें समझ में आ गई। अब देखो यहाँ से न्यूमेरिकल्स कहाँ से आ सकता है, लेंस फॉर्मूला से, मैग्निफिकेशन से, पावर ऑफ अ लेंस से, ये एरियाज हैं इसके न्यूमेरिकल्स बनने के। तो चलो कुछ प्रैक्टिस करें। तो चलो बच्चों फटाफट से देखते हैं एक सवाल। तो सवाल कहता है कि a spherical mirror, mirror and a thin spherical lens have each a focal length of minus fifteen centimetre. मतलब हमारे पास एक लेंस है और एक spherical mirror भी है, लेकिन दोनों का जो फोकल लेंथ है वो माइनस फिफ्टीन सेंटीमीटर है। The mirror and the lens are likely to be, आपको बताना है कि वो मिरर और वो लेंस जो है कॉनकेव होगा, कॉन्वेक्स होगा, दोनों कॉनकेव होगा, एक कॉनकेव होगा, एक कॉन्वेक्स होगा, क्या होगा, राइट, ये बताना है।
Very very simple. Focal length इसका क्या है, वैल्यू कितनी है doesn't matter, but focal length इसका नेगेटिव है। अब आप खुद याद करो, अगर हम मिरर की बात करें, ये होता था हमारा Concave Mirror, ठीक है। तो Concave Mirror का जो Focal Length होता था वो इस साइड होता था, राइट, which means कि Concave Mirror के केस में मेरा Focal Length कैसा होता था, नेगेटिव होता था। तो भाई ये तो साफ हो गया कि अगर नेगेटिव Focal Length है तो मिरर मेरा Concave Mirror होगा, ठीक है। अब अगर बात करें लेंस की, लेंस के केस में जो कॉन्वेक्स लेंस होता था, कॉन्वेक्स लेंस कैसा दिखता था, ऐसा, ठीक है। कॉन्वेक्स लेंस के केस में क्या होता था, जो पैरेलल रेज आती थी वो इस तरीके से मीट करती थी यहाँ पे फोकस पे, तो ये फोकस राइट हैंड साइड पे था, तो यानी कि कॉन्वेक्स लेंस के केस में फोकस जो है वो पॉजिटिव होता था, तो यानी कि कॉन्वेक्स लेंस नहीं होगा। अब बात कर लेते हैं कॉनकेव लेंस की। कॉनकेव लेंस ऐसा दिखता था, है ना। तो कॉनकेव लेंस के केस में क्या होता था, जब पैरेलल रेज ऑफ लाइट इस पर आती थी तो चूंकि ये डाइवर्जिंग लेंस था तो वो उन्हें इस तरीके से स्कैटर, तो वो उन्हें इस तरीके से स्कैटर कर देता था, तो ये अपीयर टू मीट करती थी इस वाले फोकस पे, राइट। तो यानी कि ये जो फोकस होता था ये कैसा होता था, Focal Length इसका भी नेगेटिव होता था। तो यानी कि Concave Mirror और कॉनकेव लेंस के केस में ही Focal Length नेगेटिव होता है। तो हमारा आंसर हो जाएगा बोथ कॉनकेव। तो चलो बच्चों देखें दूसरा सवाल। दूसरा सवाल कह रहा है कि a doctor has prescribed a corrective lens of power plus one point five dioptre, ठीक है। तो यहाँ पर लेंस का जो पावर दिया हुआ है that is plus one point five dioptre. Find the focal length of the lens. अब मैंने पहले ही बताया था Focal Length और पावर जो है ये एक दूसरे के रेसिप्रोकल होते हैं। तो Focal Length क्या हो जाएगा, वन बाई पी, यानी कि वन बाई वन पॉइंट फाइव, ठीक है, यानी कि ten by fifteen, so two by three. So this will be focal length की वैल्यू क्या हो जाएगी, टू बाई थ्री, ठीक है, ये निकाल सकते हैं हम। अच्छा, अब मान लो मुझे बताना है कि क्या ये लेंस डाइवर्जिंग होगा या कन्वर्जिंग होगा। ये कौन बताएगा कि Focal Length पॉजिटिव है या नेगेटिव, ठीक है। तो कौन से लेंस का Focal Length पॉजिटिव होता है, कॉन्वेक्स लेंस का, राइट। जो कॉन्वेक्स लेंस होता है उसमें क्या होता है, जब पैरेलल रेज इस तरह से फॉल करती हैं तो ये इधर जाके मीट करती हैं, this is the focus. So मतलब जो एफ होता है focal length that is positive, ऐसे ही हमने पढ़ा है, राइट। तो ये नहीं कि कॉन्वेक्स लेंस बोले तो कन्वर्जिंग लेंस। तो चूंकि यहाँ पे Focal Length की वैल्यू पॉजिटिव है तो इसका मतलब है ये किस तरह का लेंस है, this is a converging lens.
तो बच्चा पार्टी, इसी के साथ हम आ पहुंचे हैं इस वीडियो के एंड तक और मुझे पूरी उम्मीद है कि इस वीडियो को अगर आपने यहाँ तक देखा है, अगर आप अभी मेरी बात सुन रहे हो तो मुझे पूरी उम्मीद है कि आपके कॉन्सेप्ट्स हुए होंगे क्रिस्टल क्लियर। और अगर ऐसा हुआ है तो कमेंट्स पर ज़रूर लिख के बताओ कि कॉन्सेप्ट हुआ क्रिस्टल क्लियर। मैं आपको जल्दी ही मिलती हूँ अगले वीडियो के साथ, अगले धमाके के साथ। तब तक के लिए stay home, stay safe, take care, bye bye.